Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of twenty-ninth of December twenty twenty-two. तो गाइस आज है तारीख उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस और है थर्सडे। देखेंगे आज के the Hindu complete newspaper को, कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education U P S C. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है उज़्बेकिस्तान को, ये वापस से न्यूज़ में आया है तो उसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल दो हज़ार सोलह के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following is the best description of I N S Astradharini that was in the news recently. जो इंडियन नेवल शिप अस्त्राधारिणी है ना, ये क्या चीज़ है बेसिकली, ये आपसे सवाल में पूछा गया है। ऑप्शन ए बोलता है amphibious warfare ship, option number B nuclear power submarine है, option number C torpedo launch and recovery vessel है, या फिर option number D nuclear powered aircraft carrier है। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूं। बाय the way, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो आप सोच रहे होंगे थंबनेल में क्या लगा दिया है। देखो, काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल पिछले तीन दिनों से पब्लिश हो रहे हैं, तो उसके बारे में बहुत डिटेल से डिस्कशन करूंगा। इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। देखो, जो हिमालयन वाइग्रा होता है, जिसको हम लोग हिंदी में कीड़ा जड़ी के नाम से जानते हैं, तो इसके लिए भी जो चाइनीज सोल्जर्स हैं ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर घुसपैठ करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि ये हिमालयन वाइग्रा अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी ग्रो किया जाता है, तो इस वजह से यहाँ पर चाइनीज सोल्जर्स चाहते हैं उस वाइग्रा को यहाँ पर इकट्ठा किया जाए, उस वाइग्रा को लिया जाए। अब ये करता क्या है, इसका काम क्या है, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, ये सारी चीज़ें तो इंपॉर्टेंट हैं ही, लेकिन उसके पहले हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे आखिरकार चाइना के अंदर में ये सारी चीज़ें क्यों की जा रही हैं, चाइना के अंदर में इस वाइग्रा का क्या इतना बड़ा इंपॉर्टेंस है। आप इमेजिन नहीं करोगे, लेकिन फिर भी देखो इसका जो रेट चल रहा है ना मार्केट के अंदर में, ये जो हिमालयन वाइग्रा होता है ये साठ से सत्तर लाख रुपए पर केजी के हिसाब से यहाँ पर रेट चल रहा है इंटरनेशनल मार्केट में। ऐसा कई सारी रिपोर्ट्स आपको देखने को मिलेंगी, कई सारी जगह पर आपको देखने को मिलेगा बीस लाख रुपए पर केजी के हिसाब से, तो वो बहुत पुराना रेट है, काफ़ी सारे पुराने आर्टिकल्स भी पब्लिश हुए हुए हैं, ठीक है। लेकिन आप देखोगे जो लेटेस्ट रिपोर्ट्स है वो मेंशन करती हैं कि कई लाख रुपए दाम यहाँ पर इसका देखने को मिलता है पर केजी के हिसाब से, यानी कि जो गोल्ड होता है, जो सोना होता है, उससे भी कई गुना ज़्यादा यहाँ पर ये महंगा देखने को मिलता है कीड़ा जड़ी।
क्या होती है कीड़ा जड़ी, इसके बारे में भी आगे हम डिस्कशन करेंगे। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ढेर सारे रिपोर्ट्स के बारे में, क्योंकि ऑब्वियसली कुछ जो सोर्सेस है ना उनका होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप जाके इस न्यूज़ आर्टिकल के बारे में सर्च करोगे ना तो ढेर सारे आपको आर्टिकल्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। The hunt for Himalayan Viagra, then उसके बाद में आप देखोगे हिंदी इंग्लिश सभी आर्टिकल्स यहाँ पर पब्लिश हुए हुए हैं। जैसा आप देख पा रहे होंगे, Chinese soldiers entered India to steal Himalayan Viagra. Chinese soldiers Bharat में एंटर करे थे किस चीज़ के लिए? हिमालयन वायग्रा को चुराने के लिए। और मतलब यहाँ पे इस आर्टिकल मेंशन किया गया कि हाँ, जो आपने पढ़ा है ना वो बिल्कुल सही पढ़ा है। अभी मैं आपको इसके बारे में और डिटेल से समझाऊंगा। जैसे आप लोग यहाँ पर इस रिपोर्ट को ओपन करोगे ना तो आपको डिटेल से और भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएगी। और ये जो चीज़ें हैं इन चीज़ों को कंफर्म किसने किया है, कंफर्म करने के लिए एक और हमारे पास में बॉडी आ जाती है, वो है I P C S C. इसका मतलब है Indo Pacific Centre for Strategic Communication. इन्होंने भी यहाँ पर इस चीज़ के बारे में मेंशन किया है कि हाँ वाकई में ऐसा ही है कि जो चाइनीज सोल्जर्स हैं ये यहाँ पर इंडिया में काफ़ी बार आए हैं इस कॉर्डिसेप्स को कलेक्ट करने के लिए। तो आपका हो गया, अभी तो आप हिमालयन वायग्रा कीड़ा जड़ी के बारे में बात कर रहे थे, कॉर्डिसेप क्या है, ये वही चीज़ है, कीड़ा जड़ी ही है, ठीक है। तो ढेर सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे जिसके बेसिस पर मैं आपके साथ में यहाँ पर इसका डिस्कशन कर रहा हूँ। आप देखोगे जो थंबनेल में आर्टिकल मेंशन्ड है वो थंबनेल में भी यहाँ पर डायरेक्टली जो दैनिक भास्कर का आर्टिकल है इसी का टाइटल जो है वो मैंने यूज़ कर दिया है, जैसा आपको आर्टिकल में दिख रहा है, ठीक है। पहले मैं आप लोगों को इस वायग्रा के बारे में बताता हूँ, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि चाइना इसके बारे में घुसपैठ क्यों कर रहा है, ठीक है ना, इसको लेकर इसको चुराने की कोशिश क्यों कर रहा है। आप यहाँ पर जो पिक्चर में देख पा रहे होंगे इधर पीछे की साइड में ये जो हाथ में है ना, ये बेसिकली पूरा का पूरा कीड़ा जड़ी का ही पिक्चर है। इस पिक्चर को देखोगे तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये पिक्चर नज़र आता है। इस कीड़ा जड़ी के, इस वायग्रा के अपने आप में ढेर सारे फायदे होते हैं। जैसे यहाँ पर शरीर के अंदर जो एनर्जी होती है उसको बढ़ाने का काम करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करता है, जो शरीर के अंदर सूजन होता है उसको कम करने का काम करता है। इनफैक्ट आप कह सकते हो कि यहाँ पर ये नेचुरल एंटी कैंसर एजेंट की तरह भी काम करता है। मतलब इसके अंदर एक natural anti anti cancer agent पाया जाता है जो कि कैंसर से भी लड़ने में मददगार साबित होता है। Then उसके बाद में हार्ट से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको लेकर यहाँ पे काम करना, सेक्स ड्राइव को यहाँ पे बढ़ाने का काम करता है, मेमोरी को इंक्रीज़ करने का काम करता है, जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है इसको भी यहाँ पर कंट्रोल करने का काम करता है ये कीड़ा जड़ी। तो अपने आप में ढेर सारे यहाँ पर इसके फ़ायदे हैं, ध्यान रखना। हिमालयन वायग्रा, कीड़ा जड़ी, उसके बाद में कॉर्डिसेप्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर एक ही के नाम है जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। अब क्वेश्चन ये आता है कि इसको हम लोग कीड़ा जड़ी ही क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये कीड़े में से निकल कर आता है। कैसे? तो आपने कैटरपिलर के बारे में डेफिनेटली सुना होगा, जैसे यहाँ पर ये पिक्चर में दिख रहा है। तो इस कैटरपिलर में से यहाँ पर एक फंगस जो है वो निकल कर आती है और उसी के बेसिस पर हम यहाँ पर इसको कीड़ा जड़ी बोलते हैं। तो यहाँ पर आप जो ये पीले भूरे रंग का देख रहे हो ना, ये जो जड़ी है इसका आधा हिस्सा यहाँ पर ये है, ये जड़ी जैसा दिखता है और आधा हिस्सा यहाँ पर इसका कीड़े जैसा दिखता है। तो इस वजह से यहाँ पर इसको हम लोग कीड़ा जड़ी के नाम से भी जानते हैं। अगर मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊं तो कुछ इस प्रकार से ये पिक्चर आपको देखने को मिलेगा। ये कुछ ऐसे कैटरपिलर हैं जो कि ज़मीन के अंदर पाए जाते हैं, मिट्टी के अंदर पाए जाते हैं। तो होता क्या कि इन कैटरपिलर के अंदर ही नेचुरली यहाँ पर आप देखोगे इस प्रकार से ये जो फंगस है वो ग्रो होना स्टार्ट हो जाता है।
ग्रो होने स्टार्ट होने के बाद में आप इस प्रकार से देखोगे तो ये जड़ी जो है ना इसमें से निकल जाती है और उसके बाद में ये कैटरपिलर को पूरी तरह से ख़त्म कर देती है, इसके अंदर कुछ बचता नहीं है, ठीक है ना। ये बिल्कुल खाली हो जाता है कैटरपिलर, इसके अंदर कुछ भी नहीं बचता है और इस प्रकार से इसके ऊपर से जड़ी बाहर निकल जाती है। तो इसी को हम लोग कीड़ा जड़ी बोलते हैं। इसके क्या है इतने सारे फ़ायदे, वो सब मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया है, ठीक है। तो कीड़ा जड़ी किस लिए बोलते हैं ये मैंने आपको बताया। और इसका जो साइज़ वगैरह है ना वो लगभग दो इंच इंच लंबा यहाँ पर साइज़ देखने को मिलता है। जो वज़न है लगभग तीन सौ से पाँच सौ किलोग्राम के आसपास यहाँ पर इसका वज़न भी देखने को मिलता है। इसको हम लोग कॉर्डिसेप साइनेंसिस के नाम से भी जानते हैं। ये इसका बेसिकली यहाँ पर एक साइंटिफिक नेम देखने को मिलेगा। ये एक कैटरपिलर और फंगस का कॉम्बिनेशन में होता है कि जैसे मैंने आपको बताया ना, इसी कैटरपिलर में से फंगस निकल कर आ रहा है, तो ये एक कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है इन दोनों ही चीज़ों का, ठीक है। बात क्लियर हो गई। इस प्रकार से आपको यहाँ पर यह देखने को मिलेगा। ये पूरा प्रोसेस जो है मैंने आपको दिखा दिया है। और जब इसमें से ये फंगस निकलता है तो वो क्या करता है, इस पूरे कैटरपिलर को खा जाता है। खाने के बाद में आप कह सकते हो उसको ख़त्म कर देता है, पूरी तरह से खाली कर देता है, ठीक है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं ममीफाई कर देना। तो ये टर्म भी यहाँ पर यूज़ किया गया है। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जिसके बारे में आपको यहाँ पर अच्छे से सुनना है और एग्जामिनेशन के अंदर भी आपको ये हेल्प करेंगे। तो ये जो पूरा का पूरा फंगस, इसके बारे में आपने समझ लिया। इसको हिमालयन वाइग्रा बोलते हैं, हिंदी में कीड़ा जड़ी बोलते हैं। इंटरनेशनल मार्केट में इसका बीस लाख रुपए प्रति केजी के हिसाब से यहाँ पर रेट देखने को मिलेगा, जो कि मतलब जो जितना रेट लगा दे उसके हिसाब से है। कहीं पर आप देखोगे तो seventy eighty lakh rupees पर केजी के हिसाब से भी यहाँ पर रिपोर्ट्स के अंदर इसका रेट जो है वो मैंशनड है, ठीक है। आई you C N के अंदर इसको थ्रेटेंड स्पीशीज़ की कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि ये जो पर्टिकुलर जड़ी बूटी है काफ़ी खतरे में भी देखने को मिलती है, लगातार ख़त्म हो रही है, ठीक है ना। वही एक रीज़न यहाँ पर चाइना के अंदर भी देखने को मिला, जिसकी वजह से चाइना जो है इसको चुराने की कोशिश भी करता है, ठीक है। अब जो यहाँ पर हमारा आई you C N की लिस्ट आती है ना, उस आई you C N की लिस्ट के अंदर इसको वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर डाल दिया गया है, है ना। आई you C N क्या करता है, जितनी भी प्रजातियां हैं पेड़ पौधे और जानवरों की जो भी खतरे में है उनकी लिस्ट तैयार करता है। उसमें अलग अलग लिस्ट हैं, vulnerable, critically endangered, endangered, extinct, ये सारी कैटेगरीज हैं। तो यहाँ पर वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर इसको रखा गया है, इस कीड़ा जड़ी को रखा गया है। क्यों रखा गया? क्योंकि पिछले पंद्रह सालों के अंदर में इसकी जो प्रोडक्शन है लगभग तीस परसेंट से कम हुई है, तीस परसेंट से गिरावट देखने को मिली है इसको उत्पादन में, ये एक इसका रीज़न बन जाता है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब उसके बाद बात करते हैं हम ये कीड़ा जड़ी पाई कहाँ कहाँ पे जाती है। तो हिमालयन और तिब्बतन प्लेट्यू के अंदर, उसके बाद में चाइना, भूटान, नेपाल, इंडिया के अंदर भी आपको कीड़ा जड़ी मिलती हुई नजर आएगी, खासकर उत्तराखंड में, है ना। फिर उसके बाद में उत्तराखंड के अंदर जब और ऊपर जाओगे तो पिथौरागढ़ और चमोली वाले जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यहाँ पर भी जो और ऊपर वाले रीजन्स हैं जहाँ पर पेड़ नहीं उगते हैं, सिर्फ छोटी छोटी घासें देखने को मिलती हैं, वहाँ पर इस कीड़ा जड़ी को उगते हुए आप देख पाओगे, ठीक है। बाकी इसके यूजेस क्या हैं, इसके उपयोग क्या हैं, वो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही डिस्कस कर लिया है कि ये जो जड़ी बूटी है ये किस प्रकार से काफ़ी सारी बीमारियों को ठीक करने में मददगार साबित हो सकती है। अब इसको अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से भी जाना जाता है। जैसे आप देखोगे चाइना के अंदर यारसुगुम्बा के नाम से भी यहाँ पे इसको जानते हैं। और चाइना जो है बहुत लंबे समय से इस कीड़ा जड़ी का इस्तेमाल कर रहा है। वो लोग यहाँ पे अलग अलग बीमारियों को, जैसे जो हेपेटाइटिस बी है या लीवर से संबंधित जितनी बीमारियाँ हैं उसको ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। और कहीं ना कहीं मेंशन किया जाता है जो ट्यूबरकुलोसिस है या कोई लेप्रोसी जैसी बीमारी जो है, इन बीमारियों को ठीक करने में भी यहाँ पर कीड़ा जड़ी काफ़ी हद तक मददगार साबित होता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। ये तो आपने यहाँ पर इसके बारे में समझ लिया है, जो भी चीज़ें हैं जो एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। अब हम समझते हैं कि चाइना ऐसा क्यों कर रहा है, इसको क्यों चुराने के लिए आता है। तो उसका रीज़न यहाँ पर यह है कि चाइना के अंदर में लंबे समय से इस कीड़ा जड़ी का इस्तेमाल हो रहा है एज अ स्टीरॉयड। स्टीरॉयड के बारे में आपने सुना होगा, जो कि एनहेंस बूस्ट, एक तरीके से एनर्जी बूस्टर का काम करता है, एनर्जी एनहेंसर का काम करता है, ठीक है ना। तो चाइना के अंदर लंबे समय से जो एथलीट्स होते हैं, जो अलग अलग यहाँ पर कॉम्पिटिशन्स के अंदर खेल रहे होते हैं, तो वो भी लंबे समय से यहाँ पर इस कीड़ा जड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं। दो हज़ार नौ में यहाँ पर एक वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई थी, उस दौरान यहाँ पर आप कह सकते हो ये कीड़ा जड़ी वापस से न्यूज़ में आई थी। और उस चैंपियनशिप में लंबी लंबी जो दौड़ की रेसेस थी ना, मतलब जो लंबी लंबी दौड़ हो रही थी, उसमें महिलाएं ही जीत रही थी। मतलब ऐसा कि सोचा भी ना जा सके कि वो महिला जीत सकती है वो रेस को, लेकिन वहाँ पे वो महिलाएं एथलीट ने सारे के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। जिसके बेसिस पर यहाँ पर जब उनकी कोच ने बताया, उनके ट्रेनर ने बताया, उनके ट्रेनर का नाम है जुनरेन, तो इन्होंने यहाँ पर बताया कि ये जो सब कुछ हुआ है ना, ये बेसिकली यहाँ पर यार्शा गुम्बा यानी कि कीड़ा जड़ी की वजह से हुआ है, क्योंकि चाइना में इसको यार्शा गुम्बा के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये लंबे समय से यहाँ पे अपने एथलीट्स को दे रहे थे। ठीक है, अब कीड़ा जड़ी के लिए चाइना घुसपैठ क्यों करना पड़ता है, करना चाह रहा है, तो इसके लिए आप देखोगे कि चाइना के अंदर में कीड़ा जड़ी लंबे समय से यूज़ की जा रही है। इसका प्रोड्यूसर भी रहा है चाइना, उसका एक्सपोर्टर भी रहा है। और हम पिछले कुछ सालों के अंदर ये देख रहे हैं कि इसका उत्पादन चाइना में कम हो गया है। कितना कम हो गया है, तो यहाँ पे बताया ये जा रहा है एक एस्टिमेशन के तौर पर अगर हम देखें तो दो हज़ार अठारह से ही यहाँ पर आप देखोगे जो उत्पादन है लगातार कम होता हुआ नजर आया है। दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार दस में आप देखोगे तो जहां चाइना एक पॉइंट पाँच लाख किलोग्राम के आसपास यहां पर इसका प्रोडक्शन कर रहा था, वहीं पर अभी आप लेटेस्ट के अंदर आप देखोगे तो चालीस हज़ार किलोग्राम के आसपास प्रोडक्शन कर रहा है। तो मतलब प्रोडक्शन जो है, इसका उत्पादन जो है चाइना के अंदर में वो बहुत ज़्यादा कम हुआ है, डिमांड लगातार बढ़ी है। तो प्रोडक्शन कम हो गया, डिमांड लगातार बढ़ रही है, काफ़ी सारे लोग इसी चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट भी हैं। That is why यहाँ पर आप देखोगे बार बार कोशिश करता है कि जो अरुणाचल प्रदेश के हिमालयन वाले रीजन है वहाँ से इस कीड़ा जड़ी को चुरा कर ले जाया जाए। बात क्लियर हुई? तो जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं अपने आप से नहीं बताई हैं, ये सारी की सारी यहाँ पर अलग अलग आर्टिकल्स के अंदर पब्लिश करी गई हैं। उन्हीं आर्टिकल्स को कलेक्ट कर कर ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर की गई है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है ना। जो चैंपियनशिप वगैरह के बारे में मैंने आपको बताया ना, वो सब इसी आर्टिकल में है। पिछले कुछ सालों में प्रोडक्शन कम हुआ है, वो सब बातें मैंने अभी आपको यहीं से समझाई हैं, ठीक है। आगे आते हैं। Now next page पर आता है एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इसको आप लोग G S paper number three environment से लिंक कर पाओगे। तो तमिलनाडु की सरकार ने यहाँ पर नीलगिरी ताहर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट को यहाँ पर सेटअप किया है। नीलगिरी ताहर क्या है, यहाँ पर ये बेकार ये इस प्रकार का आपको ये जानवर देखने को मिलेगा, ठीक है ना।
है ना। तो ये जो जानवर है इसको हम लोग नीलगिरी तार के नाम से जानते हैं। तो इसकी पॉपुलेशन भी पिछले कुछ समय में लगातार कम होती हुई नजर आई है। तो इसी को यहाँ पर बचाने के लिए, इसके कंजर्वेशन के लिए यहाँ पर जो कुछ प्रोजेक्ट्स हैं वो तमिलनाडु स्टार्ट कर रहा है। इसके लिए कुछ जो पैसा है वो यहाँ पर खर्च कर रहा है, ठीक है ना। तो ये जो प्लानिंग है वो पूरी तरह से तैयार कर ली गई है, इसी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो तमिलनाडु की सरकार ने कल ही एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है कि हाँ बिल्कुल हम इस वाले जानवर को बचाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि ये नीलगिरी तहार ना तमिलनाडु का स्टेट एनिमल है, तो वहाँ का राज्य जानवर आपको ये देखने को मिलेगा। और इसको बचाने के लिए लगभग पच्चीस पॉइंट एक चार करोड़ रुपए यहाँ पर खर्च करने के बारे में चर्चा की जा रही है। तो इस प्रोजेक्ट के अंडर में क्या होगा, जो हमारी सरकार है वो प्लानिंग करेगी कि कैसे हम लोग यहाँ पर इसकी पॉपुलेशन को बचा सकते हैं, क्योंकि पिछले कुछ समय में इसकी पॉपुलेशन लगातार ख़त्म हुई है, है ना। लोगों के लोगों के अंदर इसके बारे में एक अवेयरनेस, एक जागरूकता कैसे फैलाई जा सकती है। और इस प्रोजेक्ट को हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे, लागू करेंगे दो हज़ार बाईस से दो हज़ार सत्ताईस के बीच में, ऐसा भी यहाँ पर डेटा निकल कर आता है। इनफैक्ट आप देखोगे जो सात अक्टूबर की तारीख होती है ना, इसको यहाँ पे आने वाले समय में सेलिब्रेट किया जाएगा नीलगिरी तहार डे की तरह, तो ऐसा भी यहाँ पर बोला गया। इनफैक्ट इस जानवर का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जब आप हिस्ट्री देखोगे ना, तमिल संगमम लिटरेचर को आपको देखने को मिलेगा लगभग आज से दो हज़ार साल पहले का जब आप लिटरेचर देखते हो तो वहाँ पर भी इस नीलगिरी तहार के बारे में कहीं ना कहीं मेंशन्ड है। इनफैक्ट जो मीजोलिथिक पीरियड आपको देखने को मिलेगा लगभग दस हज़ार से लेकर चार हज़ार बीसी के टाइम पीरियड की बात की जा रही है, वहाँ पर भी कुछ जो पेंटिंग्स नज़र आई हैं ना, उन पेंटिंग्स के अंदर में इस जानवर के बारे में दर्शाया गया है। तो इस वजह से यहाँ पर इसका जो कल्चरली जो है ना, जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है। और आज के समय में इस नीलगिरी तहार को आई U C N के अंदर में एंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर रखा गया है, क्योंकि इसकी संख्या लगातार ख़त्म हुई है, इसकी पॉपुलेशन खतरे में है, that is why इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर में रखा गया है। ये जो एनिमल आपको देखने को मिलेगा काफ़ी ऊंचाइयों पर यह पाया जाता है, जैसा मैंने आपको बताया, खासकर आज के समय में वेस्टर्न घाट्स के अंदर, वेस्टर्न घाट्स यानी कि तमिलनाडु और केरला वाले रीजन के अंदर सबसे ज़्यादा ये देखने को मिलते हैं। इसके अलावा कहीं पर आपको ये पाए नहीं देखने को, मतलब कहीं पर भी पाए जाते हुए नहीं देखने को मिलेंगे। उसके बाद में मेंशन ये किया जाता है कि पिछले कुछ समय में इनकी संख्याएं बहुत तेज़ी से एक्सटिंक्ट होती हुई नजर आई हैं, बहुत तेज़ी से ख़त्म होती हुई नजर आई हैं, जिनको बचाने के लिए इस प्रकार से तमिलनाडु सरकार अब एक कदम उठा रही है। बात क्लियर हो गया। तो ये तो आपने आर्टिकल में पढ़ लिया, और आर्टिकल में नीलगिरी तहार न्यूज़ में है, ये भी आपको पता है। लेकिन अगर आपने इसका बैकग्राउंड नहीं पढ़ा, इसका साइंटिफिक नेम या और भी कुछ छोटी छोटी जो इन्फॉर्मेशन है वो नहीं कवर करी, तो आपका क्वेश्चन छूट सकता है। तो ये तो हमने आर्टिकल पढ़ा, अब इस आर्टिकल का बैकग्राउंड पढ़ते हैं, यानी कि स्टैटिक पोर्शन को लिंक करते हैं, ठीक है। जैसे अभी हमने इससे पहले वाला जो आर्टिकल पढ़ा था ना वाइग्रा के बारे में, तो हमने करंट न्यूज़ क्या थी वो चाइनीज सोल्जर्स वाली, उसको हमने स्टैटिक पार्ट से लिंक किया जहाँ पे हमने वाइग्रा के बारे में समझा। जब हम लोग बात करते हैं नीलगिरी ताहर के बारे में, तो नीलगिरी ताहर बेसिकली यहाँ पर एक ऐसा जानवर है जिसको हम लोग नीलगिरी आइबेक्स के नाम से भी जानते हैं। क्या नाम? नीलगिरी आइबेक्स। इसको आज के समय में आई U C N के अंदर एंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया। क्यों रखा गया है मैंने आपको बता दिया।
बाकी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है नाइनटीन सेवेंटी टू वाला, उसमें शेड्यूल वन के अंदर इसको रखा गया है। शेड्यूल वन में रखने का मतलब यह है कि इसको हाईली प्रोटेक्टेड प्रोटेक्शन हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, यानी कि इसकी सुरक्षा कर रहे हैं। और अगर कोई इसका शिकार वगैरह करता है, कोई भी यहाँ पर अपराध करता है इस जानवर को लेकर, तो उसके ऊपर बहुत सारी जो पेनल्टीज़ हैं वो चार्ज की जाती हैं, ठीक है। बाकी इसी प्रजाति का जो एडल्ट मेल होता है, जो बड़े साइज़ का यहाँ पर मेल जानवर देखने को मिलता है इसी प्रजाति का, उसको हम लोग सैडल बैक के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि उसकी जो बैक है वो थोड़ी सी ग्रे कलर की भी नज़र आती है, ठीक है। बाकी आप देखोगे ये जानवर आज के समय में तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है। फिर उसके बाद में आप देखोगे आज के समय में वेस्टर्न घाट्स के अंदर ये जानवर पाया जाता है। वेस्टर्न घाट्स में खासकर नीलगिरी हिल्स के अंदर ज़्यादातर पाया जाता है, और उसके अलावा अगर आप देखोगे तो तमिलनाडु, केरला के अंदर ये जानवर पाया जाता हुआ नज़र आएगा। थ्रेट की बात करें, कोई खतरा वगैरह, बिल्कुल बहुत सारे खतरों की वजह से इनकी जो प्रजातियां हैं वो ख़त्म हुई हैं। तो हैबिटेट लॉस, यानी जहाँ पर ये रहते हैं, है ना, जहाँ पर ये जानवर पाए जाते हैं उस एरिया को डैमेज करना, लगातार डिफॉरेस्टेशन होना, कई सारे रीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पर इनकी संख्याएँ कम हुई हैं। दूसरा है पोचिंग, यानी कि इनकी हंटिंग वगैरह करना। तीसरा आपको देखने को मिलेगा इन एनिमल्स की जो पॉपुलेशन है वो पहले से ही बहुत कम थी, आइसोलेटेड थी, जिसकी चक्कर में यहाँ पर इनको कोई भी अगर थोड़ा सा नुकसान पहुँचता है तो ऑब्वियस सी बात है इनकी पॉपुलेशन के ऊपर एक बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि पहले से इनकी पॉपुलेशन कम नज़र आती है। फिर लास्ट जो एक कारण देखने को मिलता है वो है क्लाइमेट चेंज, यानी कि लगातार गर्मी का बढ़ना, है ना, टेम्परेचर का इंक्रीज़ होना, वो भी इन जानवरों को सूट नहीं करता, जिसकी वजह से इनकी पॉपुलेशन लगातार डिक्रीज़ होती हुई नज़र आई है। क्लियर हो गई बात। तो ये हमने यहाँ पर अब इस पूरे आर्टिकल को कंप्लीट किया है। आगे आते हैं, ये आपको कुछ इसकी इमेजेस देखने को मिलेंगी। इस प्रकार से यहाँ पर ये नीलगिरी ताहर नज़र आता है, ठीक है ना। इसकी जो एडल्ट मेल होता है ना उसको सैडल बैक के नाम से इसलिए जानता है क्योंकि इनकी जो बैक है वो बेसिकली थोड़ा सा ग्रे कलर की नज़र आती है। बाकी ये पिक्चर आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ये सारे के सारे नीलगिरी ताहर हैं। क्लियर हो गई बात। नौ वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। <laughs> ऐसा नहीं है, देखो यार करना क्या है, लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन उसको प्रेस कर दो। एक टारगेट है फाइव के प्लस लाइक्स का जिसको आपको अचीव करवाना है, इतना तो आप कर ही सकते हो ना। वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर सकते हो, साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा, यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जो भी आपसे सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि उज़्बेकिस्तान के बारे में पूछा गया है, उज़्बेकिस्तान में एक बवाल मच चुका है, आ, इंडिया की कुछ सिरप हैं जिसकी वजह से यहाँ पर कुछ लोगों की डेथ हुई है, है ना, जिस वजह से यहाँ पर उज़्बेकिस्तान न्यूज़ में है, तो अच्छे से यहाँ पर उज़्बेकिस्तान को देखना है, है ना। और अभी मैं आगे डिटेल से बताऊंगा आपको इस न्यूज़ के बारे में भी, आज के न्यूज़पेपर के अंदर इसको कवर किया गया है, तो उसको मैप में देखना, उसकी इन्फॉर्मेशन जो है नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिखना। प्रीलिम्स का क्वेश्चन दिया गया है उसको अटैम्प्ट करना। इससे क्या होता है, जब आप रोजाना के बेसिस पर एक्टिव रहते हो ना तो पता चलता रहता है कौन कौन लंबे समय से एक्टिव है कमेंट के अंदर में, कौन कौन रेगुलर बेसिस पर अपने आंसर्स को प्रॉपरली दे रहा है, ठीक है। आज का डिस्कशन थोड़ा सा लेंदी भी चलेगा क्योंकि आज पूरा का पूरा न्यूज़पेपर इंपॉर्टेंट है, जो भी एडिटोरियल्स वगैरह है वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, तो इस वजह से डिटेल डिस्कशन चलने वाला है, ठीक है।
नाउ अगले पेज पर आपको तीन चार आर्टिकल देखने को मिलेंगे, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। पहले हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पे ये आर्टिकल देखने को मिलेगा। इस आर्टिकल में जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ में शेयर करूँगा उसको अपने पास में ज़रूर से नोट डाउन कर लेना। ये मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, खासकर G S paper number two health के लिए। तो यहाँ पे क्या बात की जा रही है, साल दो हज़ार बीस में कोविड आया। कोविड की वजह से लॉकडाउन लग गए थे, सब कुछ बंद हो गया था, तो भैया कोई ट्रैफिक वगैरह तो था नहीं, कोई लोग कोई भी व्यक्ति यहाँ पर ट्रैवल कर नहीं रहा था, तो इसके चक्कर में जो एक्सीडेंट्स है वो भी कम हुए। लेकिन साल दो हज़ार इक्कीस का जो डेटा निकल कर आता है वो चौंकाने वाला निकल कर आया। साल दो हज़ार इक्कीस के अंदर में जो रोड एक्सीडेंट्स हैं वो इंक्रीज़ होते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना। साल दो हज़ार बीस में कोविड की वजह से ये एक्सीडेंट्स कम हुए थे, लेकिन साल दो हज़ार इक्कीस में ये बराबर हो गए। कितने बराबर हो गए, आओ इस पूरे ग्राफ को देखते हैं। इस ग्राफ के माध्यम से सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। आप देखोगे लंबे समय से, पिछले कुछ सालों से अगर आप यहाँ पे कंपेयर करोगे तो पिछले छः सालों से हर साल लगभग एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की जान जा रही है रोड एक्सीडेंट्स की वजह से। साल दो हज़ार सोलह में ये नंबर एक लाख छत्तीस हज़ार था, साल दो हज़ार सत्रह में एक लाख चौंतीस हज़ार, साल दो हज़ार अठारह में एक लाख सैंतीस हज़ार के आसपास था, साल दो हज़ार उन्नीस में अगेन एक लाख सैंतीस हज़ार, साल दो हज़ार बीस में ये नंबर कम हो गया। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन था, खुद गाड़ी मोटर कोई नहीं चल रही थी, जिस चक्कर में यहाँ पर रोड एक्सीडेंट्स कम हुए। फिर भी आप देखोगे एक लाख बीस हज़ार तक ये रोड एक्सीडेंट्स पहुँच गए थे। साल दो हज़ार इक्कीस में ये आंकड़ा पहुंच जाता है एक लाख बयालीस हज़ार का। तो यही बताया गया कि अभी तक पिछले छः सात सालों में आप देखोगे ना तो दो हज़ार इक्कीस में सबसे ज़्यादा रोड एक्सीडेंट्स देखने को मिले हैं, ठीक है, जिनकी वजह से लोगों की जान भी गई है। बात क्लियर हो गई। ये तो हो गया करंट इशू। अब कितने से कितने उम्र वाले लोगों की यहाँ पे कितने कितने लोगों की जान गई है, है ना, वो सारी बातें बताई गई हैं, वो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। कौन कौन से राज्य में कितनी कितनी जान गई हैं ये भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब पढ़ने की क्या ज़रूरत है, मैं आपको जो इंपॉर्टेंट डेटा दे रहा हूँ, आपको समझना होगा कि रोड सेफ्टी आखिरकार क्या है, हमें रोड सेफ्टी के लिए क्या करना होगा, क्या क्या चैलेंजेस हम फेस कर रहे हैं। तो बेसिकली इस आर्टिकल को एक एडिटोरियल की तरह देख के कवर करना है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यूज है जो कि आपके साथ मैं शेयर करूंगा, आप डायरेक्टली मेंस आंसर राइटिंग में उसको लगा सकते हो, ठीक है। मतलब आपके पास में रोड सेफ्टी को लेकर एक पूरा का पूरा कंटेंट ऑलरेडी रेडी होगा। इस प्रकार का रोड एक्सीडेंट को लेकर कोई भी आर्टिकल आता है, आपको कोई भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, उठाकर यही डेटा चेप देना है जब भी कोई क्वेश्चन वगैरह आपको दिखेगा तो, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ, रिसेंटली भी ये आर्टिकल न्यूज़ में था, मैंने डिस्कस किया था, क्योंकि हाल ही में लैंसेट स्टडी हुई थी। लैंसेट स्टडी की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात यहाँ पर की जा रही है कि इंडिया के अंदर में लगभग हम बीस हज़ार लोगों की जान बचा सकते हैं जो कि रोड एक्सीडेंट्स की वजह से हो रही हैं। चार चीज़ों के ऊपर फोकस करके। वो चार चीज़ें क्या हैं? पहली बात, लोगों की जो गाड़ी की स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा है, इसके ऊपर थोड़ा ध्यान दिया जाए। लोग यहाँ पर शराब वगैरह पी के गाड़ी चला रहे हैं, दूसरा इसके ऊपर ध्यान दिया जाए, है ना। तीसरा, यहाँ पर हेलमेट्स का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, उसके ऊपर ध्यान दिया जाए। चौथा, सीट बेल्ट्स का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, उसके ऊपर ध्यान दिया जाए। अगर इन चार चीज़ों के ऊपर हमने फोकस कर लिया तो जो भी मृत्यु हर साल हो रही हैं आप कह सकते हो इंडिया के अंदर में, उसमें से कई सारे लोगों की हम जान बचा सकते हैं हर साल। इनफैक्ट बीस हज़ार लोगों की तो जान बचा ही सकते हैं, वो यहाँ पर बताया जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होगा अगर इन चार चीज़ों के ऊपर फोकस करते हैं। तो ये रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी जिसने इसके बारे में मेंशन किया था, क्योंकि इंडिया में जो सबसे ज़्यादा मृत्यु हो रही है, इवन साल दो हज़ार बीस में भी जो सबसे ज़्यादा मृत्यु हुई थी ना, किस किस की वजह से हुई थी, सिक्सटी नाइन परसेंट डेथ हुई थी गाड़ी की स्पीड तेज़ होने की वजह से, थर्टी परसेंट डेथ हुई थी क्योंकि यहाँ पर उन्होंने हेलमेट्स नहीं पहने थे, इलेवन परसेंट डेथ हुई थी किसकी चक्कर में, उन्होंने सीट बेल्ट्स का इस्तेमाल नहीं किया था। तो ये कारण सबसे बड़े कारण है और हम इनको सही कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि इनको ठीक किया जा सकता है, यानी इतने लोगों की जान को बचाया जा सकता है, है ना। तो उसी चीज़ के बारे में ये रिपोर्ट ने पब्लिश किया था। तो इन्होंने समझाया कि रोड सेफ्टी का इंपॉर्टेंस आखिरकार क्या है। इंडिया की अगर हम लोग मेजरली बात करें तो रोड ट्रांसपोर्ट एक सबसे बड़ा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पर इवन आप कह सकते हो रोज़ाना के बेसिस पर इस रोड ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते ही करते हैं। ठीक है, ये बात यहाँ पर क्लियर हुई। एक सबसे इंपॉर्टेंट ट्रांसपोर्ट सेक्टर ये देखने को मिलेगा। अब इसके पीछे के कारण आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि जो रोड एक्सीडेंट्स बढ़ रहे हैं ना, इसके पीछे के क्या क्या कारण हैं। सबसे पहला यहाँ पर कारण है इंफ्रास्ट्रक्चरल डेफिसिट। हमारे पास में रोड्स बहुत लंबी लंबी रोड्स आपको देखने को मिल जाती हैं, लेकिन उनकी कंडीशंस जो है ना वो बहुत ख़राब हैं। ठीक है, अब यहाँ पर कंडीशन ख़राब होने की वजह से आप देखोगे रोड का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा बुरा तरीके से बना हुआ है, उसकी क्वालिटी बहुत ख़राब है, कहीं पर बहुत बड़े बड़े गड्ढे बने हुए हैं। इनफैक्ट यहाँ पर आप देख पाओगे कहीं पर रोड्स के ऊपर बहुत लंबे लंबे कर्व बन जाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो इंसान के लिए काफ़ी खतरा साबित होते हुए नजर आ रहे हैं। तो मतलब जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है रोड्स का, ये कहीं ना कहीं इम्पैक्ट डाल रहा है और इसके चक्कर में भी रोड एक्सीडेंट्स बढ़ रहे हैं। तो रोड एक्सीडेंट्स क्यों बढ़ रहे हैं उसके पीछे के कारण हम यहाँ पर समझ रहे हैं। दूसरा यहाँ पर आपको कारण देखने को मिलता है नेग्लिजेंस एंड रिस्क, यानी कि गाड़ी की स्पीड तेज़ हो जाना, या फिर कोई भी व्यक्ति अल्कोहल या ड्रग्स का कंजम्पशन करने के बाद में गाड़ी ड्राइव कर रहा है, या फिर कोई थका हुआ है उसके बाद यहाँ पे गाड़ी ड्राइव कर रहा है बिना किसी हेलमेट के, बिना किसी सेट सीट बेल्ट के। तो ये भी कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बहुत बड़ा, मतलब इसके ऊपर हम ध्यान नहीं दे रहे हैं। सारी बात तो यह है कि ये जो चार चीज़ें हैं इसके ऊपर इतना फोकस नहीं किया जा रहा है, इतने बड़े लेवल पर फोकस नहीं किया जा रहा है, तो ये भी कहीं ना कहीं कारण बन रहा है लोगों की जान जाने का। तीसरा यहाँ पर रीज़न है डिस्ट्रैक्शन। कभी कभी आप देखोगे कई सारे लोग होते हैं मोबाइल फ़ोन लगा लेते हैं, अब हेलमेट पहन लेते हैं, हेलमेट के अंदर से भी मोबाइल फ़ोन लगा लेते हैं। कई बार मैंने कई लोगों को देखा है। तो ड्राइव करते हुए यहाँ पर मोबाइल फ़ोन्स को लगाना कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत बड़ा कारण बना है रोड एक्सीडेंट्स का। फिर बात आती है ओवरलोडिंग की। कई बार यहाँ पर क्या होता है, जब कोई ट्रांसपोर्टेशन कर रहे होते हैं, इधर से उधर सामान पहुँचा रहे होते हैं, तो पैसा बचाने के लिए ढेर सारा सामान यहाँ पर एक ही गाड़ी के अंदर भर दिया जाता है, तो इसकी वजह से उस गाड़ी के ऊपर ओवरलोडिंग हो जाती है और एक हद से सामान होने की वजह से गाड़ी इम्बैलेंस हो जाती है, जिसकी चक्कर में भी अगेन एक्सीडेंट्स होने की संभावनाएं काफ़ी बढ़ जाती हैं और वो गाड़ी जब टकराती है ना तो दूसरे को भी लेकर डूब जाती है अपने साथ में।
तो ये भी यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कारण देखने को मिलता है रोड एक्सीडेंट्स के पीछे का। Then उसके बाद में यहाँ पे लैक ऑफ अवेयरनेस, यानी कि काफ़ी सारी चीज़ें जिसकी जागरूकता लोगों में है ही नहीं, जैसे एयर बैग्स के बारे में नहीं पता है, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में नहीं पता है। अभी भी कई सारे लोगों को एयर बैग्स के बारे में नहीं पता होगा, जो कि कार के अंदर एक इंपॉर्टेंट फीचर है, ठीक है। तो इसकी जागरूकता की काफ़ी ज़्यादा कमी होने की चक्कर में आप लोग यहाँ पर देख पाओगे लोगों के काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। तो ये भी कई सारे चैलेंजेस है जिसके बारे में मैंने डिस्कस किया। तो अब यहाँ पे हमने ये तो पढ़ा कि हाँ क्या क्या दिक्कत है। अच्छा, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन भी आ रहा होगा कि लोगों की जान जा रही है, उनकी गलती की वजह से जा रही है, तो उसका कोई इंपैक्ट वगैरह पड़ रहा है क्या? जब गलती कर रहे हैं तो जान जा रही है। नहीं, इसका इंपैक्ट बहुत बुरा पड़ रहा है हमारी इकोनॉमी के ऊपर भी। कैसे? आप देखोगे हर साल मतलब जो हमारी बेसिकली जी डी पी है, जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि जो हमारी इकोनॉमी है ना, उस इकोनॉमी का तीन परसेंट हम लोग खो रहे हैं केवल और केवल रोड एक्सीडेंट की वजह से। लोगों की जान जाने की वजह से हमारी इकोनॉमी के अंदर तीन परसेंट का लॉस हो रहा है, जो कि यहाँ पे रोका जा सकता है, जो कि प्रिवेंटेबल है, ठीक है। ये बात यहाँ पे बताई गई। और दूसरा, इसके इम्पैक्ट आप देखोगे सोसाइटी के ऊपर एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। खासकर यहाँ पे मान लो ज़्यादातर जो एक्सीडेंट्स यहाँ पर देखने को मिले हैं, मेल के एक्सीडेंट्स देखने को मिले हैं, पुरुष के देखने को मिले हैं। अब बहुत सारे ऑफिस वर्कर्स हैं, अगर वो कहीं जा रहे हैं उनका एक्सीडेंट हो जा रहा है, है ना, गलतियों की वजह से। तो इस चक्कर में यहाँ पर क्या हो रहा है कि वो जो पूरा परिवार उस व्यक्ति के ऊपर डिपेंडेंट था वो कहीं ना कहीं सफ़र कर रहा है। तो वही यहाँ पे बताया गया कि जो हर एक रोड एक्सीडेंट डेथ हो रहा है ना, इसकी चक्कर में जो उन उस व्यक्ति का परिवार है वो कहीं ना कहीं बुरी तरह से प्रॉब्लम्स को सफ़र कर रहा है, वो परिवार कहीं ना कहीं गरीबी की चपेट में आ जा रहा है, उधारी की चपेट में आ जा रहा है। तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर सोसाइटी के लेवल पर पड़ रहे हैं। अब जेंडर बेसिस पर भी इंपैक्ट पड़ रहा है, यानी कि यहाँ पर मैंने आपको बताया ना पुरुष की डेथ ज़्यादा हो रही है, ऐसा रिपोर्ट ने मेंशन किया, तो यहाँ पर उनकी डेथ हुई। अब घर में रहने वाली, मतलब घर में यहाँ पर आप कह सकते हो वही व्यक्ति था जो कि पूरे घर को चला रहा था। अब एक्सीडेंट की वजह से डेथ होने की वजह से जो सारा बर्डन है वो महिला के ऊपर पड़ जाता है। अब महिला यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो सारी की सारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी कर देखना, काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी देखना, घर का खर्चा निकालना, वो यहाँ पर आप कह सकते हो एक जेंडर के ऊपर सारा का सारा जो जोर है वो पड़ने लगता है। तो ये बात यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पे पता ये लगाया गया काफ़ी सारे रिपोर्ट्स में, काफ़ी सारे घरों के अंदर में जो उनकी इनकम लेवल है ना वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई है उनके घर के इम्पॉर्टेंट व्यक्ति के रोड एक्सीडेंट्स की वजह से, जो कि यहाँ पर पूरा घर चला रहा था, ठीक है ना। ऑब्वियस सी बात है ये हो गई, और उन लोगों के ऊपर जो कर्जा है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। तो ये बेसिकली कहीं ना कहीं एक इम्पैक्ट देखने को मिल जाता है रोड एक्सीडेंट्स की वजह से। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि सर इतनी बड़ी प्रॉब्लम है तो क्या हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते? अगर कंट्रोल कर सकते तो कैसे कर सकते हैं? देखो कई सारे स्टेप्स हम ले सकते हैं, तो आपको यहाँ पर समझना होगा, इसको आप समझ रहे होंगे, एक इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से भी इसको यहाँ पर आपको समझ के चलना होगा कि आपसे पूछा जा सकता है कि कैसे हम लोग रोड एक्सीडेंट्स को कंट्रोल कर सकते हैं जब इतनी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है। तो तो सबसे पहली बात, स्पीड डिटेक्शन डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाए, यानी लोगों की जो स्पीड है, ओवर स्पीडिंग की वजह से सबसे ज़्यादा मृत्यु हो रही है, सत्तर परसेंट लोगों की जो जान जा रही है वो स्पीडिंग की वजह से जा रही है। तो पहली चीज़ तो इसको यहाँ पर थोड़ा सा देखना होगा।
तो इसके लिए क्या करना होगा, स्पीड को डिटेक्ट करने वाले डिवाइस इंस्टॉल करने होंगे जगह जगह पर, ठीक है, जो कि पता लगा सके हाँ ये व्यक्ति कितनी स्पीड में गया है। तो वो डिटेक्शन डिवाइसेस होने चाहिए, कैमरा सिस्टम वगैरह सब कुछ यहाँ पे हमारे पास में लगा होना चाहिए, ताकि हम यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर थोड़ा निगरानी रख के इसको कंट्रोल कर सकें। तो क्या कहीं पर ऐसा किया गया है क्या? हाँ बिल्कुल, चंडीगढ़ और साथ ही साथ में न्यू दिल्ली, ये ऑलरेडी यहाँ पर इस प्रकार के स्पीड डिटेक्शन डिवाइसेस को अपने यहाँ पे लागू कर चुके हैं, ठीक है। आप देखोगे कुछ यहाँ पर डिजिटल कैमरास चंडीगढ़ के अंदर लगा दिए गए हैं, स्पीड कैमरास न्यू दिल्ली के अंदर भी लगा दिए गए हैं। इवन यहाँ पर जो न्यू दिल्ली के अंदर ट्रैफिक कंट्रोल है उनके पास में रडार गन भी दे दी गई है। रडार गन का क्या काम है? रडार गन क्या करती है ना, ट्रैफिक पुलिस के हाथ में होती है। अगर कोई गाड़ी तेज़ जा रही है तो उस रडार गन में पता चल जाता है कि हाँ जो बराबर से गाड़ी निकली है ना उसकी स्पीड कितनी थी लगभग। तो बेसिकली यहाँ पर यह काम किया जा सकता है और उसी के बेसिस पर अगर उसकी ज़्यादा स्पीड है तो ई चालान भी काटा जा सकता है। इलेक्ट्रॉनिक वे में ही चालान काट के उसके घर तक पहुँचा दिया जाए, जिससे यहाँ पर उसको अकल आ जाए कि हाँ मुझे आगे से ये ओवर स्पीडिंग नहीं करनी है, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पर कुछ ना कुछ स्टेप उठाए जा सकते हैं। या फिर एक और कदम हमें उठाना होगा, वो है सेफ्टी मेजर्स को, क्योंकि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी बेकार है तो उसको भी यहाँ पर इम्प्रूव करना होगा, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। कुछ हमारे पास में रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो इतने टाइट नहीं है, तो उनको टाइट करना होगा, कुछ हैवी फाइन्स को लेकर आना होगा। अगर कोई ट्रैफिक रूल्स का वॉल्यूशन करता है, ठीक है ना, तो उसके ऊपर जो फाइन्स वगैरह वो इम्पोज करने होंगे। दोबारा यहाँ पे वॉल्यूशन करता है, पकड़ा जाता है दोबारा भी, तो यहाँ पर उसके ऊपर जो फाइन है उसको और ज़्यादा इंक्रीज़ करना होगा। जो लोग यहाँ पर शराब पीकर या कोई ड्रग के नशे में ड्राइविंग कर रहे हैं उनको भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा भारी जुर्माना पे करना पड़े, तभी यहाँ पर जाकर हम लोग इन चीज़ों को रोक पाएंगे, इन रोड एक्सीडेंट्स को रोक पाएंगे, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो ये पूरा का पूरा आर्टिकल था जिसको हमने बेसिकली एक एडिटोरियल की तरह डिस्कस किया है, सारे के सारे एस्पेक्ट्स हम लोगों ने यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे बात की जा रही है एकलव्य टीचर्स के बारे में। तो जो एकलव्य टीचर्स हैं ना, इनको यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी, दो दिन की ट्रेनिंग चलेगी कंप्यूटर साइंस के अंदर में। अब ये एकलव्य क्या है, तो बेसिकली यहाँ पर एकलव्य टीचर्स कौन है, जो कि ई एम आर एस के अंदर पढ़ा रहे हैं। अब ये ई एम आर एस क्या है, ये है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल। तो ये जो पर्टिकुलर रेसिडेंशियल स्कूल का सिस्टम है ना, ये ट्राइबल स्टूडेंट्स के लिए है, जो आदिवासी यहाँ पर बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर इसको लेकर आया गया है। तो ट्राइबल स्टूडेंट्स को प्रॉपरली एजुकेशन मिले उसके लिए यहाँ पर ई एम आर एस का सिस्टम लेकर आया गया था। उनके लिए स्कूल्स को डेवलप करने के बारे में चर्चा की गई थी। काफ़ी सारे स्कूल्स आज के समय पर चल भी रहे हैं जो कि ट्राइबल स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं। तो यहाँ पे जो टीचर्स आपको देखने को मिलेंगे उनको कंप्यूटर साइंस की ट्रेनिंग देने के बारे में चर्चा की जा रही है। दो दिन की यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी और जिससे यहाँ पर क्या होगा, उन टीचर्स को डिजिटल एजुकेशन के बारे में पता चलेगा और वो डिजिटल एजुकेशन उन टीचर्स के माध्यम से बच्चों तक पहुँचेगा। तो लगभग यहाँ पर ये जो वर्कशॉप है ये स्टार्ट होगा लगभग चौवन स्कूल्स के अंदर में। तो ये जो चौवन स्कूल्स हैं लगभग छः राज्य के स्कूल होंगे, जहाँ पे आंध्र प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, तेलंगाना, यहाँ पर इन पूरे स्टेट्स को मिलाकर जो चौपन ए एम आर एस होंगे ना, ये वाले स्कूल्स होंगे, इनके अंदर में ये ट्रेनिंग स्टार्ट की जाएगी। और इस ट्रेनिंग के अंदर में कुछ इंपॉर्टेंट कोर्सेज होंगे कंप्यूटर साइंस को लेकर, उसके फंडामेंटल्स को लेकर, कोडिंग को लेकर, है ना, लॉजिकल सीक्वेंसिंग को लेकर। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर, वो जो टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पर सिखाई जाने वाली है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया।
ठीक है, I hope आपको यहाँ पे ये बात क्लियर हो गई होगी। तो ये तो बस खाली यहाँ पे करंट इशू देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्या पढ़ना है एग्जाम के लिए, आपको पढ़ना है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल। ये क्या है पूरा सिस्टम, ये भी आपको पता होना चाहिए, जहाँ पर इन टीचर्स को ये ट्रेनिंग दी जा रही है, ठीक है, दी जाएगी बेसिकली। तो ये तो आपने करंट इशू याद रहेगा, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा बैकग्राउंड याद रखोगे तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा, जहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आपसे बनता हुआ नजर आएगा। तो एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स क्या होते हैं समझते हैं। ये जो स्कीम है ना ई एम आर एस, ये एक ऐसी स्कीम है जहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, जो इंडियन ट्राइबल्स है, खासकर आपको शेड्यूल ट्राइब्स देखने को मिलेंगी काफ़ी सारी इंडिया के अंदर में, तो इन ट्राइबल लोगों के लिए यहाँ पर इन स्कूल्स को बनाया जाए, इन ट्राइबल स्टूडेंट्स के लिए इन स्कूल को बनाया जाए। और इस पर्टिकुलर स्कीम को स्टार्ट करे हुए काफ़ी लंबे समय हो चुका है, नाइनटीन नाइंटी सेवन से लेकर नाइनटीन नाइंटी एट में यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्कीम को स्टार्ट किया गया था। एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल जो है नासिक के अंदर में, इसने यहाँ पर पूरी तरह से मतलब इसको पहली बार प्लान किया गया हमारी मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के थ्रू, और इसी के बेसिस पर यहाँ क्या हुआ, हमने एक क्लैरिटी अपने अंदर देख ली थी कि हम क्या करेंगे, जो आसपास के ट्राइबल एरियाज है वहाँ पर एक क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवाएंगे। ठीक है, तो क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवाने के लिए E M R S schools को हम लोग बनाने लगे। अब E M R S school के अंदर जो सिलेबस होता है बिल्कुल सी बी एस ई वाला ही होता है, जैसे सी बी एस ई का पैटर्न है वैसे ही पैटर्न आपको ई एम आर एस में देखने को मिलेगा। एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स इसको बनाया गया है ताकि ट्राइबल स्टूडेंट्स को हम एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड करवा सकें। बात क्लियर हो गई। एजुकेशन के साथ साथ हम उनका ओवरऑल जो डेवलपमेंट है, जो पूरा विकास है वो कर सकें, उसके लिए यहाँ पर इन स्कूल्स को बनाया गया। प्रेजेंट टाइम पे यानी कि आज के समय में लगभग तीन सौ चौरासी के आसपास इस प्रकार से स्कूल्स नज़र आ रहे हैं जो कि आज के समय में वर्क कर रहे हैं हमारे पूरे देश भर में, ठीक है ना। तो ये बात क्लियर हो गई, जो कि बच्चे के skill development, sport, overall development को लेकर काम कर रहे हैं। अब कवरेज की बात करते हैं तो जो ई एम आर एस की गाइडलाइंस है ना, इस स्कूल को लेकर जो गाइडलाइन है ये दो हज़ार दस की गाइडलाइन है। इस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग बात करें तो ये बोला गया कि मान लो कोई भी एक पर्टिकुलर एरिया है, कोई भी एक ऐसा एरिया जहाँ पर पचास परसेंट के आसपास शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन है, एस टी की पॉपुलेशन पचास परसेंट के आसपास है, तो उस पर्टिकुलर एरिया में एक ना एक E M R S school ज़रूर होगा, ठीक है। तो ये गाइडलाइन थी। तो दो हज़ार अठारह उन्नीस के बजट के अकॉर्डिंग बात करें तो हमारा यही टारगेट था कि जहां पर भी जिस भी एरिया में पचास परसेंट के आसपास शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन है, लगभग वहां पर बीस हज़ार के आसपास ट्राइबल पर्सन है, तो उस पर्टिकुलर एरिया में दो हज़ार बाईस तक एक ना एक एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल होगा जो कि वहां के ट्राइबल स्टूडेंट्स को नॉलेज प्रोवाइड करवा रहा होगा। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है मैंने आपको बता ही दिया है, बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट को लेकर काम करना, फिजिकल, मेंटल, सोशली डेवलपमेंट को लेकर काम करना, ठीक है। I hope आपको ये पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन क्लियर हो चुका है। ये सब कुछ आपको पी डी एफ में मिल जाता है, जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं लगातार दे रहा हूँ ना वो सब कुछ पी डी एफ में आपको मिल जाएगा। करना क्या है, पी डी एफ में जब आप डाउनलोड करोगे तो एक ऐप को भी डाउनलोड कर लेना साथ साथ में, जिसका नाम है एडोब एक्रोबेट। इस ऐप में इस पी डी एफ को ओपन करना, जब इस पी डी एफ को ओपन करोगे ऐप के अंदर में तो इस प्रकार से आपको येलो कलर के छोटे छोटे सिंबल्स नजर आएंगे और इन्हीं को आप ओपन करके सारी की सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे थ्री डॉट्स नजर आएंगे, इन थ्री डॉट्स के बेसिस पर आप इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो एडिट करके, ठीक है। ये एडिट करके कॉपी पेस्ट कर सकते हो जहाँ पे भी आपको या अपने डिजिटल नोट्स बनाने हैं वहाँ पर।
क्लियर हो गई बात। चलो आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ये वाला। मैंने आज आपसे बोला है उज़्बेकिस्तान को मैप में देखना है। उज़्बेकिस्तान को मैप में देखने के पीछे का रीज़न ये भी है, लगभग अट्ठारह मृत्यु हुई है उज़्बेकिस्तान में एक सिरप पीने की वजह से। वो सिरप बेसिकली इंडियन कंपनी ने बनाई है। तो बेसिकली यहाँ पे बोला गया कफ की सिरप है और वो कफ की जो सिरप है ये थोड़ी सी एक्सेसिव डोज के अंदर दे दी गई है अट्ठारह बच्चों को, और उस सिरप का नाम है डॉक वन मैक्स। इस सिरप को बनाया गया है मैरियन बायोटेक के थ्रू, एक इंडियन कंपनी है, जिसकी वजह से यहाँ पे इन बच्चों की जान चली गई। ठीक है, अब बोलता यहाँ पर यह है उज़्बेकिस्तान कि इंडिया की हेल्थ मिनिस्ट्री को उसके बारे में पता था, लेकिन यहाँ पर उन्होंने फिर भी इसके बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया। ठीक है, तो उज़्बेकिस्तान की साइड से यहाँ पर स्टेटमेंट निकल कर आया कि इन्होंने जो भी इनकी कंट्री के अंदर इस प्रकार की टैबलेट और सिरप जो भी यहाँ पर किसी भी फार्मेसी के अंदर है उन सबको वापस से बुला लिया गया है, मतलब वापस उनकी हेल्थ मिनिस्ट्री ने कलेक्ट कर लिया है। बोला यह जा रहा है क्यों बच्चों की जान गई है, क्योंकि इस सिरप के अंदर में इथाइलिन ग्लाइकोल का इस्तेमाल किया गया है। इथाइलिन ग्लाइकोल जो कि कहीं ना कहीं जहरीला है, ऐसा यहाँ पर उज़्बेकिस्तान मेंशन करता है। ठीक है, तो ये तो यहाँ पे आपने करंट इशू पढ़ लिया कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है उज़्बेकिस्तान के अंदर में। बट यहाँ पे अब हम समझते ये हैं कि आखिरकार जो ये दवाइयाँ हैं, जो ये ड्रग्स हैं, जो मेडिसिन हैं, इनको बनाने की, इनकी मैन्युफैक्चरिंग, इनको बेचने की जो अप्रूवल वगैरह है वो किस किस के हाथ में, कैसे यहाँ पर इनको देखा जाता है। तो इंडिया के अंदर में किस प्रकार से हम इन दवाइयों को रेगुलेट करते हैं, इसको समझते हैं। तो इंडिया के अंदर में दवाइयों को रेगुलेट करने के लिए अलग अलग पर्टिकुलर एक्ट बनाए गए हैं और अलग अलग बॉडीज़ भी बनाई गई हैं। जैसे एक एक्ट को देखोगे तो यहाँ पर है ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट। तो ये जो एक्ट है ये उन्नीस सौ चालीस का है। इसने यहाँ पर सारी की सारी जो जिम्मेदारी है वो हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार के रेगुलेटर्स के ऊपर दे रखी है कि ये लोग सारी की सारी दवाइयों को, कॉस्मेटिक्स को रेगुलेट करने का काम करेंगे, उसको कंट्रोल करने का काम करेंगे। ये पर्टिकुलर एक्ट हमें कुछ गाइडलाइंस देता है कि क्या करा जाएगा, लाइसेंस दिया जाएगा, जो भी आयुर्वेद, सिद्ध, यूनानी मेडिसिन है इनको अगर बनाना है तो उसके लिए यहाँ पर एक लाइसेंस की आवश्यकता है। ठीक है, यानी कि अगर आपको दवाइयाँ बनानी है तो उसके लिए यहाँ पर आपको लाइसेंस लेना होगा, मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस आपके पास में होना चाहिए। तो ये बेसिकली एक गाइडलाइन देता है। उसके बाद में एक और बॉडी आ जाती है, वो है C D S C O, बहुत इंपॉर्टेंट है, central drug standard control organisation. तो इसका भी यहाँ पर काम क्या है, ये हमारे यहाँ पर जितने भी ड्रग्स, जितनी भी दवाइयाँ हैं, कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स हैं, उनको यहाँ पर उनकी सेफ्टी को लेकर, उनकी क्वालिटी ऑफ ड्रग्स को लेकर ये चेक करता है। मतलब उनकी क्वालिटी को मेंटेन करने का काम, उनकी एफिशिएंसी को मेंटेन करने का काम, सारा का सारा काम यहाँ पर सी डी एस सी ओ को दिया गया है। ठीक है ना, जो भी दवाइयाँ इंपोर्ट हो रही है या कोई लाइसेंस अप्रूव करना है तो वो सारा काम यहाँ पर बेसिकली उस काम को सुपरवाइज करने का जो काम है वो सी डी एस सी को दिया गया है। जितनी बार दवाइयाँ हम इंडिया से एक्सपोर्ट करते हैं, विदेशों में जो दवाइयाँ जाती हैं उनको रेगुलेट करने का काम भी किसके पास में है, सी डी एस सी ओ के पास में है। ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, फिर उसके बाद में एक तीसरी बॉडी आती है, वो है डी सी जी आई, यानी कि director direct sorry drugs control general of India, जिसको हम डी सी जी आई के नाम से जानते हैं। तो ये कहीं ना कहीं सी डी एस सी ओ का ही हेड डिपार्टमेंट है। ये हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडी जो है ना, इसका काम भी यही है कि जितने भी लाइसेंस हैं, उन लाइसेंस को अप्रूवल देना। इसका काम है कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस मेंशन करना, दवाइयों की मैन्युफैक्चरिंग को लेकर, उसके सेल को लेकर, उसके इंपोर्ट को लेकर, उसके डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर, जितने भी स्टैंडर्ड्स, जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करने का काम होता है वो डी सी जी आई का होता है। तो ध्यान रखना, तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि भारत में दवाइयों की मैन्युफैक्चरिंग, उसकी बेचना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट जितना भी काम है वो हैंडल करती हैं। तो डी सी जी आई हो गया एक, एक हो गया सी डी एस सी ओ और एक तीसरा हो गया यहाँ पर ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट। ठीक है, क्लियर हो गई बात, ये आपने यहाँ पर ध्यान में रखना है। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ अगला आर्टिकल है हमारा इकोनॉमी पेज पर। देखो इकोनॉमी पेज पर हर रोज़ इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं आते, मैं कुछ कमेंट देखता हूँ नीचे कि सर आप इकोनॉमी पेज डिस्कस नहीं करते हो। देखो इकोनॉमी पेज रोज़ाना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, कभी कदार इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाते हैं तब डिस्कशन मैं करता हूँ जो काम के होते हैं, ठीक है ना। तो फालतू में टाइम वेस्ट वहाँ पे मत किया करो, जब काम के आर्टिकल आएंगे तो आपको डेफिनेटली वो मिल जाएंगे और आपके पास भी एक पर्टिकुलर डेटा होगा, तो इकोनॉमी का क्वेश्चन आप छोड़ कर नहीं आओगे, ठीक है। लेकिन काम के आर्टिकल भी तो होने चाहिए ना। तो यहाँ पे जो आर्टिकल है इकोनॉमी के पेज पर, इकलौता आर्टिकल है जो काम का है। क्या बात करता है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के बारे में, एफ डी आई के बारे में। तो यहाँ पे बोला गया पिछले कुछ समय में जो बाहर से इन्वेस्टमेंट आया है हमारे देश में वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बजाय सर्विस सेक्टर में ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो हमारे सर्विस सेक्टर के अंदर ज़्यादातर देखने को मिलेगा। आप देखोगे अप्रैल दो हज़ार से लेकर मार्च दो हज़ार चौदह के बीच में, तो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट आया है सर्विस सेक्टर के अंदर में वो अस्सी पॉइंट पाँच एक बिलियन डॉलर्स का था, लेकिन दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बाईस के बीच में जो ये इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ गया और बढ़कर ये एक सौ तिरेपन पॉइंट ज़ीरो एक बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया। तो सर्विस सेक्टर में तो इन्वेस्टमेंट हमारा बाहर से आ रहा है वो बढ़ता जा रहा है, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जो हमारा इन्वेस्टमेंट है वो लगातार कम होता हुआ नजर आया है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और अगर मतलब थोड़ा बहुत भी ग्रो भी किया है ना तो उतनी स्पीड से ग्रो नहीं किया है। तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एफ डी आई कम देखने को मिलेगा, लेकिन सर्विस सेक्टर में एफ डी आई ज़्यादातर देखने को मिलेगा। अब सर्विस सेक्टर में कौन कौन से सेक्टर हैं, जैसे हमारा टेलीकॉम सेक्टर हो गया, बैंकिंग सेक्टर हो गया, इंश्योरेंस हो गया, I T, business outsourcing, hotel, tourism, ये कुछ फेवरेट इंपॉर्टेंट जगह रही हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा एफ डी आई आया है, आप ऐसा कह सकते हो। बट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर पिछले कुछ समय में एफ डी आई कम हुआ है। तो वो बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताई गई। इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, यही बात है घुमा फिरा के बार बार इसको यहाँ पर देखने को मिलेंगी जो कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर डेटा में दी गई हैं। तो इस डेटा को ही पढ़ लेना काफ़ी रहेगा आपके लिए, इनफ रहेगा, ठीक है। अब करना क्या है, इस आर्टिकल का थोड़ा बैकग्राउंड पढ़ना है, जैसे एफ डी आई होता क्या है, क्योंकि जब तक ये नहीं पता होगा तब तक काम खत्म है, इस आर्टिकल का कोई फ़ायदा नहीं है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होता है, और साथ ही साथ में आपको पता होना चाहिए कि इसका डिफरेंस जो है वो एफ पी आई के साथ में क्या है, यानी कि एफ डी आई और एफ पी आई, एक फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, एक होता है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, ये दोनों के बीच में क्या फ़र्क होता है आप उसको समझते हैं, ठीक है। तो एफ डी आई की जब हम बात करते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की, तो बाहर की जो कंट्री का कोई यहाँ पर व्यक्ति है, जब वो हमारे देश के अंदर किसी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है, पैसा लगाता है, निवेश करता है, तो वो बेसिकली एफ डी आई कहलाता है, है ना। तो वहाँ पे वो एक डायरेक्ट कंट्रोल भी मांगता है, जो वो पैसा इन्वेस्ट करता है ना तो उसका एक डायरेक्ट कंट्रोल भी आ जाता है।
लेकिन यहाँ पे जो एफ पी आई होता है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, ये थोड़ा अलग होता है। यानी बाहर का व्यक्ति अगेन वो हमारे देश में इन्वेस्टमेंट तो कर रहा है, लेकिन स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड्स में, जब भी वो स्टॉक मार्केट वगैरह में इन्वेस्टमेंट कर रहा होगा तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हमारे स्टॉक मार्केट, बॉन्ड मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रहा होगा, तो वो बेसिकली फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट कहलाएगा, एफ पी आई कहलाएगा। ठीक है, यहाँ पे उसका ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है। लेकिन एफ डी आई में जो व्यक्ति इन्वेस्टमेंट करता है कंपनीज के अंदर में, वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, उसका ज़्यादा कंट्रोल भी होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, बाकी कुछ और डिफरेंसेस मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर एक पिक्चर है मेरे पास में, थोड़ा सा ब्लर है लेकिन समझने के लिए काफ़ी है। तो F D I F P I के डिफरेंस को समझते हैं। पहली बात, इनके डेफिनेशन क्या बोलती है। डेफिनेशन में आप देखोगे तो एफ डी आई का मतलब है अगेन जो बाहर के इन्वेस्टर हैं उनका इन्वेस्टमेंट आना हमारे देश में, खासकर कंपनीज के अंदर में, ठीक है ना। बाकी एफ पी आई का मतलब है इन्वेस्टमेंट आता तो है लेकिन स्टॉक मार्केट के अंदर, बॉन्ड के अंदर डायरेक्टली पैसा लगाया जाता है। ठीक है, इन्वेस्टर का रोल कैसा होता है, तो एफ डी आई में जो इन्वेस्टर है वो एक्टिव इन्वेस्टर होता है, लगातार इन्वेस्टमेंट करता रहता है, उसका कंट्रोल भी अच्छा खासा होता है। लेकिन यहाँ पर ये पैसिव इन्वेस्टर होता है, कभी कभी इन्वेस्टमेंट करता है, उसको यहाँ पर देखता रहता है। ठीक है, यहाँ पे एफ डी आई में आप देखोगे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पर आप देखोगे ये इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है। यहाँ पे डायरेक्टली कंपनी के अंदर लगाया जा रहा है, यहाँ पर स्टॉक मार्केट के थ्रू यहाँ पर जो बॉन्ड्स वगैरह वो सब परचेज करे जा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे जो कंट्रोल है एफ डी आई के अंदर में कंट्रोल हाई होता है, लेकिन यहाँ पे कंट्रोल काफ़ी कम होता है। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में यानी कि एफ डी आई के अंदर में आप देखोगे तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, लंबे समय के लिए पैसा लगाया हुआ होता है, लेकिन स्टॉक मार्केट में कभी भी निकाल सकते हैं, तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कहलाता है ये। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है। इस प्रकार से ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको एफ डी आई और एफ पी आई के बीच में डिफरेंस को क्लियर करते हैं। यहाँ से सवाल बन सकता है, कैसे बन सकता है, देखो एक UPSC ने साल दो हज़ार चौदह में यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था, लेकिन ये कोई F D I F P I को लेकर नहीं था, ये बेसिकली फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को लेकर था। आपको मैंने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी काफ़ी बार पढ़ाया है। तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में क्या क्या चीज़ें आती हैं बस ये पूछ लिया गया। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो उसका सही उत्तर आपको ऑप्शन बी देखने को मिलेगा। तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व क्या होता है, यहाँ पे हमारा फॉरेन करेंसी एसेट होता है, गोल्ड होल्डिंग्स होती हैं आर बी आई की, और स्पेशल ड्राइंग राइट्स होती हैं। इन तीन चीज़ों से मिलकर यहाँ पर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बनता है। तो that is why B जो है वो सही उत्तर था। तो मतलब इसी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से ही संबंधित F P I F D I है। तो मैंने आपको इसका लिंक करके समझा दिया कि ऐसे क्वेश्चंस यहाँ पर बन सकते हैं। क्लियर हो गई बात। आपसे पूछा जा सकता है कि एफ पी आई में कहाँ पे इन्वेस्टमेंट होता है, एफ डी आई में कहाँ पे इन्वेस्टमेंट होता है। ध्यान रखना एफ पी आई में स्टॉक मार्केट, बॉन्ड मार्केट में डायरेक्टली पैसा इन्वेस्ट किया जाता है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नाउ आते हैं Editorial Discussion पर। आज का Editorial Discussion होने वाला है बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मज़ा आएगा आपको सारी चीज़ें समझने में। सारे एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है आज के भी। पिछले कुछ समय में एडिटोरियल इतने खास नहीं आ रहे थे, बट आजकल बहुत खास आ रहे हैं। सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं, डिटेल से इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपको पता होगा हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है, फटाफट पहले उसको देखते हैं। एक सेकंड रुक जाओ।
ये रहा हमारा क्वेश्चन। कल मैंने आपको ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में पढ़ाया था, याद आ रहा होगा, बहुत डिटेल समझाया था ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, कैसे बनती है, कैसे ग्रीन हाइड्रोजन के अलावा और भी हाइड्रोजन्स होती हैं, सब कुछ समझाया था, बताया था ना। आज उसी के ऊपर ये क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन क्या है? Green hydrogen is being termed the fuel of the future. Green hydrogen को हम लोग देख रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं भविष्य का ही ईंधन है, भविष्य के लिए आने वाले टाइम के लिए एक फ्यूल की तरह हम यानी एक फ्यूचर फ्यूल की तरह इसको देखा जा रहा है। तो आपको एनालाइज करना है इसके बारे में कि वाकई में ऐसा है क्या। दूसरा यहाँ पे बताना यह है कि क्या क्या कदम इंडिया उठा चुका है ग्रीन हाइड्रोजन को प्रमोट करने के लिए। ये भी मैंने आपको कल बताया था कि क्या क्या हम काम कर रहे हैं ग्रीन हाइड्रोजन को और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए। तो ये यहाँ पर आपका इंग्लिश में हो गया, हिंदी में एक बार रीड कर देता हूँ। जो हरित हाइड्रोजन है इसको भविष्य का ईंधन कहा जा रहा है, इसका यहाँ पर आपको एनालिसिस करना है, विश्लेषण करना है। साथ ही साथ में आपको बताना है कि जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसको बढ़ावा देने के लिए संबंध में भारत के द्वारा क्या क्या कदम उठाए गए हैं उसको भी यहाँ पर आपको मेंशन करना है इस पूरे आंसर में। और आंसर लिख के कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना, आपको वो मेरा चैनल मिल जाएगा। लगभग इकतालीस हज़ार के आसपास लोग जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में वहाँ पर जुड़ सकते हो। साथ ही साथ में जब आप लोग आंसर लिखकर सबमिट करोगे ना तो एक छोटा सा काम करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। तो सभी लोग यहाँ पे जब दो दो आंसर्स को रिव्यू करेंगे तो इससे काफ़ी सारे फ़ायदे होंगे, जैसे कि आपके पास में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो कि आपने नहीं मेंशन करे हैं, तो इससे आपका थॉट प्रोसेस और ज़्यादा इन्हेंस होता हुआ नजर आएगा। और एक और चीज़ ये है कि अगर सामने वाले के आंसर में कोई मिस्टेक होगी तो आप उनको बता सकोगे कि यहाँ यहाँ पर एक छोटी सी इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो ग्रुप चल रहा है, तो आप भी जाकर यहाँ पर उसका हिस्सा बन सकते हो। स्टार्ट करते हैं Editorial Discussion को। सबसे पहला जो एडिटोरियल है ये बात करता है इंडिया नेपाल रिलेशंस के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पे नेपाल पॉलिटिक्स के बारे में चर्चा की गई है। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा इस आर्टिकल में जाऊँगा नहीं, इससे हटकर मैं आपको कुछ काम की चीज़ें प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। आज से कुछ दिन पहले यानी परसों मैंने आपसे बोला था कि मैं इंडिया नेपाल के रिलेशंस को लेकर एक प्रॉपर नोट्स आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो प्रॉपर नोट्स क्या हैं आज हम उसको यहाँ पे समझने वाले हैं। ठीक है, तो आज आप लोग यहाँ पे देखो इंडिया नेपाल को लेकर कोई भी आर्टिकल आता है तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी है, आप मेंस में यहाँ पर उसका इस्तेमाल कर सकते हो या प्रीलिम्स में भी कोई क्वेश्चन आता है तो यहाँ से वो बन जाएगा। ठीक है, तो हुआ क्या, नेपाल रिसेंटली न्यूज़ में क्यों आया इसको समझते हैं पहले। नेपाल इसलिए न्यूज़ में आया क्योंकि नेपाल के एक नए प्रधानमंत्री आ चुके हैं जिनका नाम है पुष्प कमल दहल। इनको यहाँ पे प्रचंड के नाम से भी जाना जा रहा है। तो प्रचंड यहाँ पे नेपाल के नए प्राइम मिनिस्टर हैं। बोला जा रहा है कि के पी शर्मा ओली के साथ ही हैं ये। के पी शर्मा ओली जो कि पहले हुआ करते थे प्राइम मिनिस्टर नेपाल के, है ना। बीच में देखो के पी शर्मा पहले ओली पहले थे, ओली के बाद में देउबा आए और देउबा के बाद में अब वापस प्रचंड आ चुके हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि के पी शर्मा ओली और प्रचंड दोनों साथ के ही हैं, दोनों को एक दोनों एक तरीके से एक ही चीज़ को सपोर्ट करते हैं, दोनों की आइडियोलॉजी बिल्कुल सेम है। अब कहोगे इसमें क्या दिक्कत है? दिक्कत यहाँ पर यह है कि प्रचंड से पहले जो देउबा थे ना, ये बिल्कुल सही थे, इनके टाइम पे इंडिया और नेपाल के रिलेशनशिप थोड़े से इंप्रूव हुए, लेकिन जो ये प्रचंड है इनके समय पर आने वाले समय में रिलेशनशिप खराब हो सकता है। क्यों? क्योंकि के पी शर्मा ओली के साथ के व्यक्ति हैं ये, और के पी शर्मा ओली प्रो चाइना थे।
यानी कि चाइना की तरफ ज़्यादा फेवर करते थे, इंडिया की तरफ कोई ज़्यादा फेवर रहता नहीं था। तो ये कहीं ना कहीं आप कह सकते हो प्रचंड के आने से इंडिया के लिए एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है। इंडिया नेपाल के जो रिलेशन है वो कहीं ना कहीं ख़राब हो सकते हैं। के पी शर्मा ओली के समय में भी आप मैं मैं आपको बता दूं दो हज़ार अठारह से इक्कीस के बीच में और दो हज़ार पंद्रह से सोलह के बीच में K P Sharma Oli prime minister थे और इस समय पर इंडिया नेपाल के पीपल टू पीपल रिलेशनशिप भी ख़राब हो गए थे। ये हालात उस समय पर हो गए थे। बट अभी के समय पर आप देखोगे काफ़ी चीज़ें इंप्रूव हुई हैं देउबा के अंडर में, बट आने वाले समय में ये एक एक्सपेक्टेशन, एक अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि वापस से ये प्रॉब्लमेटिक हो सकता है इंडिया के लिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जो प्रचंड आए हैं ये भी प्रो चाइना ही देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो प्रचंड जो एक नए प्राइम मिनिस्टर बने बने हैं, ये इंडिया के लिए इसके लिए क्या मतलब है, मतलब इंडिया से क्या समझेगा इंडिया, इसलिए इससे ये समझेगा कि प्रचंड को अगर हम पहले से देखें तो वो बेसिकली प्रो चाइना रहे हैं और आप कह सकते हो इंडिया के अगेंस्ट में ही बातें उठाई हैं, तो अगेन आने वाले समय में कहीं ना कहीं इंडिया के अगेंस्ट में काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर बातचीत कर सकते हैं, टेरिटरी डिस्प्यूट को लेकर ये मामला वापस से खड़ा कर सकते हैं, है ना। तो वो प्रॉब्लम्स आने वाले समय पर नज़र आएंगी। ये टेरिटरी प्रॉब्लम्स क्या हैं आगे मैं आपको समझाऊंगा, don't worry, सब कुछ क्लियर किया जाएगा। लेकिन अब इससे पहले आपको समझना होगा कि भारत और साथ ही साथ में नेपाल के जो रिलेशंस हैं वो कहाँ पर स्टैंड करते हैं, किस प्रकार का दोनों का यहाँ पर संबंध देखने को मिलेगा। तो पहले हम डिस्कस करेंगे ट्रेड के बारे में, यानी दोनों देशों के बीच में जो व्यापार वगैरह है वो किस लेवल पर है, कैसे व्यापार होता है। देखो इंडिया जो है ना वो नेपाल का एक सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। व्यापार के मामले में हम लोग एक बहुत बड़े ट्रेड पार्टनर है। इनफैक्ट साल दो हज़ार उन्नीस बीस को देखोगे तो इंडिया नेपाल के बीच में जो बायलैटरल व्यापार हुआ था, दोनों देशों के बीच का व्यापार था, वो सात बिलियन डॉलर्स को क्रॉस कर चुका था। तो आप इमेजिन कर सकते हो। दूसरा, यहाँ पे नेपाल को काफ़ी फ़ायदा भी होता है क्योंकि इंडिया जो है लगातार इन्वेस्ट करता रहता है नेपाल के अंदर में। इंडिया नेपाल के अंदर जितना भी इन्वेस्टमेंट है उसका तैंतीस परसेंट यहाँ पर केवल और केवल इंडिया से जा रहा है। लगभग पाँच सौ मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर नेपाल के अंदर में भारत ने कर रखा है। बाकी कनेक्टिविटी की बात आती है तो आप देखो कि नेपाल बेसिकली एक लैंडलॉक कंट्री है, क्योंकि जब आप यहाँ पर आ, इंडिया का मैप ड्रॉ करोगे तो इस प्रकार से यहाँ पर ड्रॉ करोगे, यहाँ पे आपको ऊपर नेपाल देखने को मिल जाएगा। तो नेपाल के नीचे यहाँ पर भारत आ गया और तीन साइड से तो देखो इंडिया हो जाता है यहाँ पर, और एक साइड से यहाँ पर ऊपर हो जाता है तिब्बत, जो कि चाइना ने कब्जा रखा है। है तो वो तिब्बती, लेकिन चाइना ने कब्जा रखा है तो चाइना यहाँ पर उस पार्ट को क्लेम करता है। तो एक तरफ से, तीन तरफ से इंडिया बॉर्डर शेयर कर रहा है, एक तरफ से चाइना, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर नेपाल वैसे एक लैंडलॉक कंट्री है। क्लियर हो गई बात। तो इंडिया और नेपाल ने लंबे समय में कई सारे प्रोग्राम स्टार्ट करे ताकि यहाँ पे इन दोनों कंट्रीज़ के जो पीपल टू पीपल रिलेशनशिप्स हैं वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएं। इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर काम किया, डेवलपमेंट को लेकर काम किया, और ऐसा हुआ भी। धीरे धीरे यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ के बीच में काफ़ी सारा डेवलपमेंट हम लोगों ने पिछले कुछ समय पर देखा है। लेकिन बीच बीच में कुछ प्राइम मिनिस्टर्स ऐसे भी आते रहे जिनकी चक्कर में इंडिया नेपाल के रिलेशंस ख़राब भी हुए हैं।
अब देखोगे भारत आज के समय पर क्या कर रहा है, हम लोग नेपाल के माध्यम से यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक वाटरवे बनाने की तैयारी कर रहे हैं। एक वाटरवे बनाया जाएगा, पानी का रास्ता बनाया जाएगा, जिससे कई सारा सामान इंडिया से नेपाल, नेपाल से इंडिया यहाँ पर आ सकेगा, हम व्यापार कर सकेंगे। इवन यहाँ पर नेपाल को यहाँ पर एक तरीके से जरिया मिल जाएगा इंडियन ओशन से कनेक्ट होने के लिए। तो नेपाल का जो सागर माता माउंट एवरेस्ट वाला रीजन है, इसको हम लोग अपने सागर इंडियन ओशन से कनेक्ट करने की भी तैयारी कर रहे हैं। बाकी डिफेंस कोऑपरेशन की बात करें, ये तो हमने पहला पॉइंट व्यापार के बारे में बात कर ली है। दूसरा बात करते हैं डिफेंस के मामले में। तो दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन डिफेंस के मामले में भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बिल्कुल सगे रिलेशन देखने को मिलेंगे। कैसे? तो आप देखोगे जो नेपाल की आर्मी है ना, इसको भारत लगातार सपोर्ट करती रहती है। कैसे ये और ज़्यादा मॉडर्न हो सकते हैं, इनको हथियार प्रोवाइड करवाना, ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना, तो उसको लेकर यहाँ पर इंडियन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है नेपाल आर्मी के लिए। बाकी आप देखोगे इंडिया में जो गोरखा रेजिमेंट है ना, ये जो गोरखा यूनिट है इंडियन आर्मी का ही, तो इसके अंदर जो ज़्यादातर आपको यहाँ पर जो आपको ये हमारे सोल्जर्स देखने को मिलेंगे वो बेसिकली नेपाल के कुछ हिल डिस्ट्रिक्ट से भी रिक्रूट करे जाते हैं, नेपाल के कुछ यहाँ पर एरिया से उनको हायर किया जाता है। बाकी आप देखोगे साल दो हज़ार ग्यारह से ही इंडिया और नेपाल के बीच में एक अभ्यास किया जा रहा है, उसका नाम है सूर्य किरण। आपको ध्यान होगा सूर्य किरण अभ्यास साल दो हज़ार ग्यारह से रेगुलर बेसिस पर इंडिया और नेपाल साथ में मिलकर कंडक्ट कर रहे हैं। तो ये हो गया डिफेंस के मामले में। अब बात करते हैं ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के मामले में। एक बात ज़रूर से ध्यान रखना, नेपाल देश ना एक ऐसे रीजन में स्थित है जो कि इकोलॉजिकल फ्रेजाइल जोन है। मतलब यह है कि वो एरिया एक ऐसा एरिया जहाँ पे बार बार जो भूकंप है वो आता रहता है। आपको पता होगा एक भूकंप कुछ साल पहले भी आया था जो कि बहुत खतरनाक था, है ना। तो भूकंप आते रहते हैं, जो बाढ़ है वो आते रहती हैं, जिसके चक्कर में बहुत बड़ा डैमेज वहाँ पे क्रिएट होता है, काफ़ी सारे लोगों की जान चली जाती है, लोगों के घर उजड़ जाते हैं। तो वहाँ पे हमेशा इंडिया जो है एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस बनकर निकलता है नेपाल का। लगातार हम नेपाल को हर प्रकार से जो सपोर्ट है वो प्रोवाइड करवाते हैं। बाकी आप देखोगे इंडिया और नेपाल के बीच में कुछ मल्टीलेटरल पार्टनरशिप्स भी नज़र आएंगी, यानी कि ये दोनों ही देश मिलकर अलग अलग ग्रुप्स में अपनी पार्टनरशिप को शेयर करते हैं। जैसे कि B B I N, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, ये एक ग्रुप है जहाँ पे ये दोनों हिस्सा हैं। फिर आ जाता है बिम्स्टेक, बिम्स्टेक के अंदर में इंडिया नेपाल दोनों हिस्सा हैं। सार्क के अंदर भी इंडिया नेपाल दोनों हिस्सा हैं और दोनों एक दूसरे को इन सभी ग्रुप्स के अंदर सपोर्ट करते हैं। तो ये तो हो गई यहाँ पर रिलेशंस के अच्छी साइड कि क्या लेवल पर रिलेशन चल रहा है, अच्छी बात है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। अब बात करेंगे हम चैलेंजेस के बारे में कि आखिरकार इन दोनों देशों के बीच में जो ये संबंध हैं इनमें क्या क्या दिक्कतें आ जाती हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम है टेरिटोरियल डिस्प्यूट। एक बहुत बड़ा चैलेंज आपको देखने को मिलेगा इंडिया नेपाल के रिलेशन के बीच में, वो है बाउंड्री को लेकर, काला पानी बाउंड्री विवाद। ये काला पानी बाउंड्री विवाद क्या है, आओ इसको एक पिक्चर के माध्यम से समझते हैं।
जो ये विवाद है ना, ये के पी शर्मा ओली के समय में और ज़्यादा बड़े लेवल पर पहुंच गया था। अब आप देखोगे नेपाल में क्या होता है, के पी शर्मा ओली जब प्राइम मिनिस्टर थे तो इन्होंने कुछ समय पहले क्या किया, एक अपना ऑफिशियल मैप रिलीज़ कर दिया नेपाल का, और नेपाल का नेपाली वर्जन वाला मैप ये लेकर आए। और नेपाली वर्जन मैप में इन्होंने क्या करा, ये जो मैं रीजन ड्रॉ करूँगा इसको बहुत ध्यान से देखना। जो मैंने यहाँ पर येलो कलर का हिस्सा यहाँ पर ड्रॉ कर दिया ना, तीन डॉट आपको दिख रहे होंगे, एक ये, एक ये और एक ये, ये तीनों रीजन है, एक काला पानी है, एक लिपू लेक है, एक लिम्पियाधुरा है। तो ये बेसिकली तीनों के तीनों रीजन जो है ना उत्तराखंड का हिस्सा है जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है। लेकिन नेपाल ने जो मैप रिलीज़ किया था के पी शर्मा ओली के समय में, ये रीजन इन्होंने अपने हिस्से में दिखाया, यानी कि अपने मैप के अंदर दिखाया, लेकिन वो है इंडिया का हिस्सा। तो ये जो मैप है ये कौन सा है, नेपाली वर्जन वाला मैप आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जब आप इसका ओरिजिनल मैप देखोगे तो बेसिकली यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर रीजन है ना, ये पिथौरागढ़ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे, अगर आप इसका ओरिजिनल वर्जन देखोगे तो ये जो रीजन है ये है बेसिकली ओरिजिनल। ओरिजिनल में आप देखोगे तो ये जो पर्टिकुलर रीजन है ना, ये इंडिया का हिस्सा है, ये इंडिया का हिस्सा है, लेकिन नेपाल ने अपने हिस्से में यहाँ पर इसको दिखाया। नेपाल इस वाले रीजन को बोलता है ये हमारा रीजन है, जबकि ये इंडिया का पार्ट है। इस वजह से यहाँ पर ये टेरिटोरियल डिस्प्यूट है। रिसेंटली टेरिटोरियल डिस्प्यूट इसलिए भी न्यूज़ में आ गए क्योंकि के पी शर्मा ओली, देखो पिछले कुछ समय में इस पर कोई बात नहीं हुई, लेकिन के पी शर्मा ओली ने नेपाली वर्जन मैप रिलीज़ करके इस प्रकार से यहाँ पर यह दिखाया, जिसकी वजह से वापस से कॉन्ट्रोवर्सीज स्टार्ट हो गई थी। तो मैंने आपको बताया ना कि के पी शर्मा ओली वाली आइडियोलॉजी वाले ही प्रचंड हैं, तो आने वाले समय में इंडिया नेपाल के रिलेशंस जो है वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा डिस्प्यूटेड हो सकते हैं, ऐसा एक अनुमान लगाया जा रहा है। बात क्लियर हो गई? तो वही चीज़ यहाँ पर इस आर्टिकल में बताई जा रही है। फिर इनके संबंध में एक दूसरा बहुत बड़ा चैलेंज है, वो है चाइनाज इंटरवेंशन। चाइना का बार बार यहाँ पे टांग अड़ाना। पिछले कुछ समय में हमने देखा है नेपाल का झुकाव चाइना की तरफ बढ़ा है और चाइना का झुकाव नेपाल की तरफ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। चाइना ने मतलब इंडिया तो सपोर्ट कर ही रहा है हर तरीके से नेपाल को, लेकिन जो बाकी जगह बच जाती है इन्वेस्टमेंट, लोन, सपोर्ट को लेकर, वो चाइना उस जगह को भरता हुआ जा रहा है। और चाइना कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि नेपाल को एक इंपॉर्टेंट पार्टनर समझता है कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है यहाँ पर नेपाल इसको बेसिकली यहाँ पर ज्वाइन करे, ठीक है ना। एक एक इंपॉर्टेंट कंट्री की तरह देखता है कि हाँ नेपाल जो है वो कहीं ना कहीं बी आर आई का हिस्सा बने, ठीक है ना। और नेपाल के अंदर काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना चाहता है, उससे व्यापार को बढ़ाना चाहता है, अपना काफ़ी सारा सामान यहाँ पर उसको बेचना चाहता है, तो वहाँ पे भी इस प्रकार की चीज़ें नज़र आती हैं। तो दूसरा बहुत बड़ा चैलेंज है वो है चाइना का इंटरवेंशन। तो ये बात यहाँ पर रिलेशंस के अंदर चैलेंजेस के बारे में भी आपने समझ ली है। तो ये थे ओवरऑल आर्टिकल का मतलब पूरा का पूरा निचोड़ और इंडिया नेपाल के पूरे के पूरे कंप्लीट रिलेशंस, ठीक है ना। तो इन रिलेशंस को आप अच्छे से समझ सकते हो, जो भी मैंने आपको बताया एज it is यहाँ पे अपने पास में नोट डाउन करके रख लेना है। अगर कोई नोट डाउन कर रहा है, आप डिजिटल नोट्स बना रहे हो तो डिजिटली इसको कॉपी पेस्ट कर लेना, ठीक है। आगे आते हैं।
नाउ अगला आर्टिकल, ये जो एडिटोरियल नंबर सेकंड है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या बात है यहाँ पर कही गई है, ये बेसिकली टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर है। तो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट के आर्टिकल्स भी हम डिस्कस करते हैं ना, तो हमारा पूरा का पूरा हिंदू न्यूज़पेपर का निचोड़ है ये पूरा एनालिसिस। तो यहाँ पे जो दूसरा एडिटोरियल है ये टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट से उठाया गया है। क्या बात है, what is the proposal to ban the sale of single cigarettes. जो सिंगल सिगरेट है ना, इसको यहाँ पे बैन करने के बारे में चर्चा की जा रही है। जो हमारी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है on health and family welfare, इन्होंने अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट में ये बोला है कि अगर हमें यहाँ पर इस तंबाकू की वजह से या या फिर आप कह सकते हो कि इस सिगरेट पीने की वजह से जो लोगों की जान जा रही है इसको रोकना हो है ना, तो इसके लिए एक अच्छा कदम ये उठाया जा सकता है, सिंगल सिगरेट को बैन कर दो। यानी कि जो पैकेट में से एक सिंगल सिगरेट निकल कर आती है ना, सिंगल स्टिक, वो मत बेचो, है ना। खुला भी बेचा जाता है दुकानों के ऊपर, एक सिगरेट दो सिगरेट भी मांग के मतलब बेची जाती हैं, वो यहाँ पर खरीदी जाती हैं। लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि खुली सिगरेट बेचो ही मत, पूरा पैकेट बेचो। इससे क्या होगा कि काफ़ी सारे लोग आज के समय में केवल और केवल सिंगल सिगरेट लेते हैं, या काफ़ी सारे लोग यहाँ पर ऐसे शौकीन हैं कि भैया हमें ट्राई करना है बस एक बार, लेकिन वो फिर उस नशे में पड़ जाते हैं। तो वो जो सिंगल सिगरेट है ना, वो कहीं ना कहीं काफ़ी सारे लोगों को बचा सकती है इस स्मोकिंग में जाने से, ठीक है ना। क्योंकि अगर उनको सिंगल सिगरेट खरीदनी है तो वो सिंगल सिगरेट मिलेगी नहीं, पूरा पैकेट ही परचेस करना पड़ेगा। तो वो बात यहाँ पे बोलेगी कि इससे कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो कंट्रोल आ सकता है। इसको लेकर यहाँ पे पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ये सारी बातें मेंशन करी हैं और पूरा का पूरा प्रपोजल रख दिया है कि हाँ बिल्कुल सिंगल सिगरेट को बैन कर ही देना चाहिए। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो अगर मैं आपको यहाँ पे थोड़ा और डिटेल से लेकर चलूँ क्या क्या मेंशन है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। नंबर वन पॉइंट, जो लैंसेट रिपोर्ट है ना, इस लैंसेट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बताया यह गया कि सात मिलियन के आसपास हर साल लोगों की जान जाने वाली है साल दो हज़ार तीस तक। किसकी चक्कर में? केवल और केवल इस स्मोकिंग की चक्कर में। और सबसे ज़्यादा जान कहाँ पे जाएगी? मिडिल इनकम कंट्रीज़ के अंदर में जाएगी, जहाँ पर लोगों की आय इतनी अच्छी है नहीं, तो उनके अंदर ही सात मिलियन लोगों की हर साल जान जाया करेगी दो हज़ार तीस तक। सात मिलियन समझ रहे हो ना, सत्तर लाख लोगों की जान जाया करेगी। अपना आप में बहुत बड़ा ये डेटा कह सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाले समय पर बढ़ने वाली है। और इसमें आप देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है सिंगल स्टिक, यानी सिंगल सिगरेट। सिंगल सिगरेट बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल है, यानी कि पाँच दस जितने भी रुपए की भी आए तो वो सिंगल सिगरेट को आराम से हर एक व्यक्ति परचेज़ कर सकता है। तो और इसी के चक्कर में जो यंगस्टर्स हैं ना, वो सिंगल सिगरेट से यहाँ पर इस चीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं। यंगस्टर्स के हाथ में ज़्यादा पैसा होता भी नहीं है, है ना। कई सारे आप देखोगे स्कूल के जो बच्चे होते हैं वो भी यहाँ पर सिगरेट की चपेट में फंसे हुए होते हैं, उनके पास भी इतना ज़्यादा पैसा होता नहीं, लिमिटेड अमाउंट होता है। तो वो सिंगल सिगरेट परचेज, जब सिंगल सिगरेट बिकेगा ही नहीं तो वो परचेज ही नहीं कर पाएंगे, उनको पूरा पैकेट परचेज करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं उनकी जो हैबिट है इसको रोका जा सकता है, कहीं ना कहीं तो रोक लगेगी, ऐसा यहाँ पे माना जा रहा है।
तो ये जो सिंगल स्टिक है ना, इसके ऊपर बैन लगाना, इसको बेचने से यहाँ पे रोकना, और तो ये कहीं ना कहीं आप कह सकते हो एक अच्छा इम्पैक्ट डालेगा और ये कहीं ना कहीं जो स्मोकिंग है इसको रोकने में मदद करेगा। ऐसे यहाँ पर इस पूरी की पूरी लैंसेट रिपोर्ट ने पब्लिश किया है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो ये मैंने आपको समझा दिया क्या है रीज़न, मतलब बिल्कुल डायरेक्टली निचोड़ बताया कि एग्जैक्टली क्या है इस आर्टिकल में, और इसके अलावा और कोई कहानी नहीं है, जो बताया उतना ही है। लेकिन अब इस आर्टिकल का थोड़ा सा बैकग्राउंड डेटा डिस्कस करेंगे, आखिरकार समझेंगे ये जो स्मोकिंग है इसकी चक्कर में इंडिया में क्या क्या हो रहा है, कितने लोगों की जान जा रही है, कितनी खतरनाक है ये। इसको हम लोग टोबैको कंजम्पशन भी कह सकते हैं, ठीक है ना, तंबाकू को खाना। अब तंबाकू देखो खाई भी जा रही है, अगर आप सिगरेट पी रहे हो, कोई इंसान सिगरेट पी रहा है ना, तो अभी तो तंबाकू का ही तो कंजम्पशन है। उस सिगरेट के अंदर क्या है, है तो तंबाकू ही ना, उसको यहाँ पर कंज्यूम कर रहा है वो। तो बात यहाँ पे टोबैको कंजम्पशन की है, तो आप इसको समझते हैं। देखो टोबैको कंजम्पशन कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बना हुआ है पूरे दुनिया भर में, और इसके चक्कर में हर साल कई लाख लोगों की यहाँ पर जान जा रही है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। एक खतरा बना हुआ है कि आने वाले समय में सत्तर अस्सी लाख लोगों की जान जाने वाली है हर साल इस टोबैको कंजम्पशन की वजह से, इस सिगरेट पीने की वजह से, ठीक है ना। इनफैक्ट यहाँ पे बताया गया कि आप देखोगे कई सारे लोग यहाँ पर इससे एडिक्ट भी हो जाते हैं। जो टोबैको, इसका जो कंजम्पशन है, चाहे वो किसी फॉर्म में भी कंजम्पशन हो, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खतरनाक ही साबित होता है। टोबैको के चक्कर में टोबैको कंजम्पशन अलग अलग प्रकार से होता है। एक तो सिगरेट के माध्यम से पी लिया, उसके अलावा डायरेक्टली खा लिया, या फिर यहाँ पर आप कह सकते हो कि सिगार, उसके बाद में और कई सारे तरीके हैं जिसके माध्यम से टोबैको का कंजम्पशन किया जाता है। हालांकि इससे कई सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, यानी कि कोई ज़्यादा अगर इसका कंजम्पशन कर रहा है तो उससे कई सारी बीमारियां पैदा होती हैं, जैसे कैंसर, लंग डिजीज़, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम, स्ट्रोक। ये सारी परेशानियां केवल और केवल टोबैको के कंजम्पशन से बढ़ रही हैं। अब इस टोबैको के कंजम्पशन का जो स्टेटस है इंडिया में कहाँ पर स्टैंड करता है, नहीं इंडिया में क्या हालात हैं, आओ इसको समझते हैं। अड़तीस परसेंट मैन और नौ परसेंट वीमेन जिनकी उम्र पंद्रह साल से ऊपर है, ये लोग कहीं ना कहीं टोबैको वाले प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा खुद नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की फिफ्थ वाली रिपोर्ट ने बताया है कि जो कि दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार इक्कीस तक के डेटा को कवर करती है। तो इतने आदमी और इतनी औरतें यहाँ पर जिनकी उम्र पंद्रह साल से ऊपर है, वो कहीं ना कहीं टोबैको के प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रही हैं। उसके अलावा यहाँ पर इस डेटा ने यह बताया कि जो उन्नीस परसेंट वीमेन हैं और इक्यावन परसेंट जो मैन हैं, ये वो लोग हैं जो शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग कर रहे हैं, ये ज़्यादा टोबैको का इस्तेमाल कर रहे हैं बाकी दूसरी ट्राइबल ग्रुप या कास्ट से अगर जब इनको कंपैरिजन करते हैं तो उस तौर पर। बाकी आप देखोगे जो मैन और वीमेन हैं, इनका कंजम्पशन मतलब सबसे ज़्यादा जो कंजम्पशन टोबैको का किया जा रहा है वो गांव में किया जा रहा है। शहर के अंदर ये कंजम्पशन कम है, लेकिन गांव के अंदर थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर और क्या समझाया गया कि जो टोबैको है ना, ये जो इस्तेमाल किया जा रहा है इससे कहीं ना कहीं काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर बढ़ती जा रही हैं। आप देखोगे कि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कारण बना है लोगों की मृत्यु का। हर साल यहाँ पर वन पॉइंट थ्री मिलियन के आसपास भारत के अंदर डेथ हो रही है और इंडिया एक दूसरा सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है टोबैको प्रोडक्ट्स का। हम लोग कंज्यूम भी कर रहे हैं और प्रोड्यूस भी कर रहे हैं। खास बात यहाँ पर यह है कि हमारे देश में बहुत सस्ते दाम में टोबैको प्रोडक्शन होता है, टोबैको सबसे सस्ते दाम में यहाँ पे मिलता है। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा चैलेंज भी आपको देखने को मिलेगा इस टोबैको सेक्टर को लेकर। क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पर मेंशन किया जाता है कि हम लोग क्या क्या स्टेप्स उठा रहे हैं इस टोबैको के कंजम्पशन को रोकने के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप देखोगे दुनिया भर में कई सारे इनिशिएटिव स्टार्ट किए गए हैं, जैसे यहाँ पर मेंशन किया गया World Health Organization framework convention on tobacco control. तो एक इनिशिएटिव यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। तो इंडिया ने यहाँ पर इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव को अडॉप्ट किया है ताकि हम टोबैको कंजम्पशन को कंट्रोल कर सकें। उसके बाद हम एक दिन जो है ना, लगभग यह है थर्टी फर्स्ट में, हर साल इकतीस मई को वर्ल्ड नो टोबैको की तरह यहाँ पर इसको ऑब्जर्व किया जाता है। अब वर्ल्ड नो टोबैको की तरह इसको ऑब्जर्व हर साल इसलिए करते हैं ताकि हम लोग इसके बारे में जागरूकता फैला सकें, बता सकें कि आखिरकार तंबाकू खाने के कितने ज़्यादा डेडली इफेक्ट्स हैं, इंसान की कितनी ज़्यादा जान जा रही है, कितनी सारी बीमारियों से इंसान को सफ़र करना पड़ता है। ठीक है, तो ये तो हो गए। अब बात करते हैं इंडियन इनिशिएटिव की कि भारत यहाँ पे क्या क्या कर रहा है टोबैको के कंजम्पशन को कंट्रोल करने के लिए। तो उसके लिए हमारे पास में एक कोटपा एक्ट है दो हज़ार तीन का, इसकी फुल फॉर्म है cigarettes and other tobacco products act two thousand three. इसने क्या किया, हमारा जो पुराना वाला एक्ट था ना, cigarette act of nineteen seventy five वाला, इस एक्ट को रिप्लेस करके हम ये दो हज़ार तीन वाला एक्ट लेकर आए थे। क्यों? तो जो पुराना वाला एक्ट था इसका काम ये था कि जो सिगरेट के पैकेट्स हैं, ये जो चीज़ें हैं इसके ऊपर एक वार्निंग देना, और बस खाली इतना लिखा हुआ रहता था कि हाँ सिगरेट पीना हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक है। लेकिन ये केवल और केवल सिगरेट के पैकेट पर ही एडवर्टीजमेंट को दिखाता था ये वाला एक्ट। लेकिन हमने इस सिगरेट एक्ट को ही बदल दिया, इसको हमने कन्वर्ट कर दिया cigarettes and other tobacco products act, यानी सिगरेट के साथ साथ जो दूसरे प्रोडक्ट्स हैं, दूसरे टोबैको प्रोडक्ट्स हैं, जैसे पाइप टोबैको, चीरूट, हुक्का, च्यूइंग टोबैको, पान मसाला, गुटखा, जितनी भी ये चीज़ें हैं ना, इन सब के ऊपर हम यहाँ पर ये टैग लगा देंगे कि हाँ इन सब का कंजम्पशन आपके हेल्थ के लिए खतरनाक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक चेंज किया गया था। बाकी जो दूसरा कदम उठाया गया है वो है promulgation of prohibition of electronic cigarettes ordinance two thousand nineteen. तो यहाँ पे मकसद था हमारा कि जो ई सिगरेट्स होती हैं, ई सिगरेट्स के बारे में मैंने आपको काफ़ी बार पढ़ा रखा है, आपको याद होगा, है ना, ई सिगरेट्स कितनी ज़्यादा हानिकारक हैं। तो इसके प्रोडक्शन को रोकने का काम करता है ये एक्ट। इसका production, manufacturing, import, export, transport, sale, distribution, हर चीज़ को यहाँ पे रोकने का ये काम करता है। तो ये कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो कि भारत के साइड से स्टार्ट करे गए हैं ताकि हम लोग यहाँ पे टोबैको के कंजम्पशन को रोक सकें। ठीक है, तो बात क्लियर हो गई कि क्या है प्रपोजल, क्या है सिंगल सिगरेट का मामला, क्या है पूरा का पूरा इशू। चलो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट एडिटोरियल पर।
नाउ अगला जो एडिटोरियल आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर ये वाला, ये बात करता है India must build awareness on population control. जब बात करते हैं जनसंख्या को कंट्रोल करने की, तो भारत को केवल और केवल एक जागरूकता फैलानी है, कोई कानून लाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो दो राइटर हैं ना, आर एन पांडे साहब और इधर संजय कुमार साहब, इन्होंने इस आर्टिकल को लिखा है। इस एडिटोरियल को लिखते हुए ये बोलते हैं कि देखो भैया, पॉपुलेशन कंट्रोल की लेकर कई सारे राज्य बिल लेकर आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश यहाँ पर जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए बिल लेकर आया, तो उस बिल की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इंडिया का पॉपुलेशन रेट गिरता हुआ नजर आ रहा है। बस खाली एक जागरूकता फैला दो लोगों के अंदर, काम हो जाएगा। उस चीज़ के ऊपर यहाँ पे राइटर जोर देते हैं। और डिटेल से चलते हैं, समझेंगे क्या क्या यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है। एक सेकेंड रुक जाओ, बात करते हैं। देखो अभी क्या होता है, दिसंबर के महीने में लगभग पार्लियामेंट के अंदर में जो पार्लियामेंट के दो एमपीज़ हैं, मतलब पार्लियामेंट के मेंबर हुए जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं, रवि किशन साहब और साथ ही साथ में निशिकांत दुबे, इन्होंने लोकसभा के अंदर एक प्राइवेट मेंबर बिल जो है ना वो जारी किया। प्राइवेट मेंबर बिल इंट्रोड्यूस करते हुए इन्होंने यहाँ पर उस बिल का वैसे मकसद क्या था, उस बिल का मकसद था इंडिया के अंदर में पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाए। और इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया कि जो पॉपुलेशन बढ़ रही है ना भारत के अंदर में, यही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से भारत में विकास इतना हो नहीं पा रहा, या फिर हो रहा है तो बहुत धीमी गति से हो रहा है। ये चीज़ यहाँ पर इन्होंने इस बिल के माध्यम से बताई। साथ ही साथ में इस बिल ने आर्गूमेंट ये भी किया कि हमें तुरंत ही ज़रूरत है कि हम अपनी जनसंख्या को कंट्रोल कर सकें, इसके ऊपर रोक लगा सकें। तो ये जो डिबेट है पॉपुलेशन कंट्रोल को लेकर कोई नई डिबेट नहीं है, है ना, बहुत पुरानी डिबेट है, लंबे समय से चर्चा की जा रही है। इवन जब से देश आज़ाद हुआ है तब से यहाँ पर चर्चा की जा रही है पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की। नाइनटीन फिफ्टी वन से ही आप देखोगे ना, पॉपुलेशन को लेकर कहीं ना कहीं कंट्रोल करने की लेकर बातचीत हो रही है लगातार। इन्होंने ये बताया, एक समय था नाइनटीन फिफ्टी में भारत का जो टोटल फर्टिलिटी रेट था, यानी कि एक महिला कितने बच्चों को जन्म दे रही है वो कहलाता है total fertility rate. Nineteen fifty में ये total fertility rate five point nine percent के आसपास था, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। लेकिन आज के समय में ये फर्टिलिटी रेट ऑलरेडी कम हो चुका है सर, पॉपुलेशन ऑलरेडी कम हो रही है। जो नाइनटीन फिफ्टी में फाइव पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास फर्टिलिटी रेट था, ये कम होकर इस बार टू परसेंट बचा हुआ है। करंट टाइम में बात करें दो परसेंट का यहाँ पर चल रहा है, मतलब एक महिला लगभग दो बच्चों को जन्म दे रही है, ठीक है ना। ये अपने आप में ही कम हो चुका है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। बात क्लियर हो गई। फिर इन्होंने ये बताया कि जो ये डिबेट हो रही है पॉपुलेशन को लेकर, ये कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल नहीं है, यहाँ पर पॉलिटिक्स ज़्यादा खेली जा रही है। जैसे आप देखोगे अभी आज से छः महीने पहले उत्तर प्रदेश असेंबली इलेक्शंस में योगी आदित्यनाथ जी, इनकी जो सरकार है, इन्होंने यहाँ पर क्या किया, उत्तर प्रदेश के अंदर में एक बिल लेकर आए, Uttar Pradesh population control bill, control stabilisation welfare bill दो हज़ार इक्कीस। इस बिल के अंदर यहाँ पे बोला गया कि जो उत्तर प्रदेश है यहाँ पर पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाएगा, ठीक है ना। अब पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाएगा वहाँ तक बात ठीक थी, लेकिन राइटर बोलता है कि ये प्रैक्टिकल से ज़्यादा पॉलिटिकल हो गया। पॉलिटिकल इसलिए हो गया क्योंकि इन्होंने एक बात ये बोली इस बिल के अंदर में, इस बिल के अंदर ये बोला गया कि अगर कोई व्यक्ति है जिसकी जिसके यहाँ पर दो से ज़्यादा बच्चे हो गए तो उसको कोई सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी।
ये बात यहाँ पे बोल दी गई। अब आप कह सकते हो कि इसमें ज़्यादा क्लैरिफिकेशन नहीं था इस बिल के अंदर। क्लैरिफिकेशन इसलिए नहीं था क्योंकि आप देखोगे कई बार ऐसा होता है कि मान लो एक व्यक्ति है जिसका पहले से यहाँ पर दो बच्चे हैं और वो सरकारी जॉब में है, तीसरा हो गया, अब सरकारी जॉब में ऑलरेडी है, तीसरा हो गया तो क्या उसकी सरकारी जॉब छीन ली जाएगी। एक और काइंड या एक और प्रॉब्लम यहाँ पर ये देखने को मिलेगी कि मान लो यहाँ पर एक व्यक्ति है जिसकी शादी हुई हुई है, अब उसकी दोबारा शादी हो जाती है, मतलब उसके दो बच्चे पहले से थे, अब दोबारा शादी हो गई, उसके पास में तीसरा बच्चा हो गया है ना, वो गवर्नमेंट जॉब उसको नहीं मिलेगी। तो ये कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल नहीं था, बस खाली ऐसे यहाँ पर गेम खेल दिया गया। तो वो चीज़ यहाँ पर राइटर कहने की कोशिश कर रहे हैं। राइटर बोलते हैं कि वो चीज़ें प्रैक्टिकली कहीं पर कहीं ना कहीं पर भी एप्लीकेबल होती हुई नहीं नज़र आ रही हैं। जबकि राइटर ने मेंशन किया कि हमें डेटा ना कुछ और चीज़ें दिखाता है, हमें डेटा क्या दिखाता है इसको समझते हैं। हमें डेटा ये दिखाता है, जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का डेटा है वो ये बताता है कि नाइनटीन नाइंटी टू से लेकर नाइनटीन नाइंटी थ्री के बीच में आप देखोगे जो हिंदू और मुस्लिम के बीच का फर्टिलिटी रेट है ना, इसमें यहाँ पर गैप जो है वो वन पॉइंट वन का था, जो कि आज के समय पर गैप कम हो चुका है। मतलब एक समय पर मुस्लिम पॉपुलेशन, मतलब आप देखोगे जो मुस्लिम्स हैं इनके बच्चे थोड़े ज़्यादा हुआ कर रहे थे, बट आज के समय पर वो भी थोड़ा सा लेवल पर आ चुका है। राइटर का कहना यह है कि एक समय पर मुस्लिम्स के ज़्यादा बच्चे हुआ करते थे, है ना, लेकिन वो चीज़ें भी आज के समय पर थोड़ी सी मेंटेन हो रही हैं। यानी कि total fertility rate Muslim population का भी डिक्लाइन हुआ है, जो कि एक समय पर फाइव पॉइंट एट था, वो आपके समय पर दो हज़ार इक्कीस के अंदर में सॉरी दो हज़ार ग्यारह में टू पॉइंट सेवन का पहुंच चुका है। ठीक है, तो total fertility rate fertility rate सभी के अंदर कम होता हुआ नजर आ रहा है, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो यहाँ पर हिंदूज हो, सभी के फर्टिलिटी रेट कम हो रहे हैं, यानी कि पॉपुलेशन यहाँ पे लगातार कम होती हुई नजर आई है। तो राइटर का कहना यह है कि जो टोटल फर्टिलिटी रेट है वो दो परसेंट का चल रहा है, तो मतलब जितना होना चाहिए था उससे भी यहाँ पर कम चल रहा है। तो इससे क्लियरली ये दिख रहा है कि भारत को कोई भी ज़बरदस्ती के कंट्रोल लॉ की आवश्यकता है ही नहीं, पॉपुलेशन कंट्रोल करने की कोई भी कानून की आवश्यकता है ही नहीं। फिर इन्होंने बोला कि हमारे external affair minister S Jaishankar साहब ये बात ऑलरेडी बोल चुके हैं। उन्होंने ये बात बोली थी कि अगर ज़बरदस्ती पॉपुलेशन को कंट्रोल करोगे तो इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, जैसा हमारा पड़ोसी देश चाइना भुगत रहा है। चाइना वन चाइल्ड पॉलिसी लेकर आया कि एक ही बच्चे को जन्म दिया जाएगा, और उस चक्कर में ज़बरदस्ती पॉपुलेशन को कंट्रोल कर लिया गया। और आज यहाँ पे चाइना क्या कर रहा है, आज चाइना लगातार बूढ़ा होता जा रहा है, वहाँ पे जवान लोगों की संख्या कम है, बूढ़े लोगों की संख्या ज़्यादा है, और कोई बच्चे अब पैदा कर भी नहीं रहा है। चाइना इवन अब कपल्स को पैसे दे रहा है कि हाँ भाई जो हुई यहाँ पर है कि अब थोड़े ज़्यादा बच्चे पैदा करो, तो अब वन चाइल्ड से टू चाइल्ड पॉलिसी आया, अब आने वाले समय में और ज़्यादा बढ़ जाएगा ये। तो ज़बरदस्ती पॉपुलेशन के ऊपर कंट्रोल लगाना भी नहीं सही रहता, ऐसा यहाँ पर राइटर मेंशन कर रहे हैं। जब ऑलरेडी हमारी पॉपुलेशन कंट्रोल होती हुई नज़र आ रही है तो ऐसा कदम क्यों उठाना।
ठीक है। दूसरा यहाँ पे बोला गया उससे अच्छा यहाँ पे क्या करो, उससे अच्छा आप अपने जितनी पॉपुलेशन उसकी हेल्थ के ऊपर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दो, है ना। अपना जो पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर उसको और ज़्यादा मजबूत करो। पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लेकर आओगे, उसको लागू करोगे, उस पर पैसा खर्च करने से अच्छा है लोगों की हेल्थ के ऊपर पैसा खर्च करो, ठीक है ना। ज़बरदस्ती पॉपुलेशन को कंट्रोल करोगे तो इससे यहाँ पर क्या होगा, लोग पैदा कम होंगे और जो लोग आज के समय पर यूथ है वो बूढ़े होने लगेंगे, जैसा बहुत सारे देशों में हो रहा है ऑलरेडी। यहाँ पर ये जो जापान है ये यही वाली प्रॉब्लम फेस कर रहा है। जापान में बूढ़े लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा कगार पर है, लेकिन जवान की संख्या बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। तो फोर्स पॉपुलेशन कहीं ना कहीं नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस को ही लेकर आएगा, इस वजह से उस पर फोकस ना करके लोगों की हेल्थ के ऊपर, हमारे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ज़्यादा फोकस दिया जाए। तो वो चीज़ यहाँ पे राइटर मेंशन करते हैं। क्लियर हो गया पूरा कॉन्टेक्स्ट, समझ में आ गया। चलो ये तो हमारे दो एडिटोरियल, एक एडिटोरियल हमने डिस्कस किया, एक आर्टिकल ये भी है, ये डिस्कस करता लेकिन किसी काम का है नहीं, क्योंकि यहाँ पे Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के बारे में चर्चा की जा रही है कि भैया एम जी नरेगा के अंदर में जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनको टाइम पर पेमेंट नहीं मिल पा रही है, दो हज़ार इक्कीस से ही पेमेंट डिले चल रही है। तो ये मैं ऑलरेडी कल डिस्कस कर चुका हूँ, आपको समझा चुका हूँ कि एम जी नरेगा में क्या क्या प्रॉब्लम्स नज़र आ रही हैं। पिछले कई बार से, कई समय से इस आर्टिकल को मैं डिस्कस करता हुआ नज़र आ रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसमें कोई ज़्यादा अब फोकस करने की आवश्यकता है नहीं। अब एक और एडिटोरियल है, फटाफट उसको भी देख लेंगे। छोटे छोटे आर्टिकल तो हम डिस्कस कर चुके हैं, ये सब हमने डिस्कशन ऑलरेडी कर लिया है, है ना। बाकी हम लोग अब इकोनॉमी पेज को भी डिस्कस कर लिया है, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट को कवर कर रहे थे, ये सिंगल सिगरेट वाला आर्टिकल ऑलरेडी कवर कर लिया है, बचता है यहाँ पर ये वाला आर्टिकल। अब ये वाला एडिटोरियल क्या बोलता है, ये एक बिल के बारे में बात करता है जिसका नाम है जन विश्वास बिल। तो जन विश्वास बिल हमारी जो सरकार है वो पार्लियामेंट के अंदर टेबल करती है। तो उस बिल के बारे में समझाया कि उस बिल के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। तो यहाँ पे क्या है ना कि आज के समय में छोटे छोटे अपराध को लेकर भी, जो छोटे छोटे अपराध हैं उसको अपराध घोषित कर रखा है, है ना, यानी उसको क्रिमिनलाइजेशन कर रखा है। मतलब पूरा एक तरीके से यहाँ पर अगर कोई छोटा अपराध भी करता है व्यक्ति तो वो बेसिकली क्रिमिनल कहलाएगा। इस प्रकार के कई सारे एक्ट हमारे पास हैं, बयालीस एक्ट हैं। तो उन एक्ट को हटाकर उनमें से यहाँ पर मतलब उन एक्ट को डीक्रिमिनलाइज किया जा रहा है, यानी कि वो व्यक्ति वाले अपराध करेगा ना तो वो क्रिमिनल नहीं कहलाएगा, उसको डीक्रिमिनलाइज किया जा रहा है इस बिल के माध्यम से। तो ये बिल क्या है मैं आपको बिल्कुल एकदम टू the point समझाऊंगा, कोई ज़्यादा फालतू की बात नहीं है, एकदम इंपॉर्टेंट तरीके से डायरेक्टली हम लिंक करके समझेंगे। तो जो हमारे Union Minister of Commerce and Industry हैं, इन्होंने रिसेंटली क्या किया, लोकसभा के अंदर Jan Vishwas amendment of provision bill दो हज़ार बाईस को इन्होंने टेबल कर दिया, इस बिल को इंट्रोड्यूस किया, इस बिल को यहाँ पे प्रस्तुत किया। अब इस बिल का मकसद यहाँ पर यह है कि भारत के अंदर में जो छोटे छोटे ऑफेंसेस होते हैं, छोटे छोटे यहाँ पर आपको अपराध देखने को मिलेंगे, उसको यहाँ पर डिक्रिमिनलाइज किया जाए, यानी कि उसको क्रिमिनलाइज ना किया जाए। अगर कोई छोटे अपराध हो रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि उस व्यक्ति के ऊपर कार्रवाई चल रही है वो यहाँ पर क्रिमिनल कहलाएगा, ऐसा ना किया जाए।
तो इसके लिए इस बिल ने ये बोला कि हमें बयालीस एक्ट जो हैं हमारे पास में वो ख़त्म करने होंगे, ठीक है ना। जो बयालीस एक्ट हैं जो कि माइनर माइनर ऑफेंसेस को लेकर हैं, छोटे छोटे यहाँ पर अपराध को लेकर हैं, उसको यहाँ पे कम करना होगा, ठीक है। तो इस बिल के अंदर क्या बोला जा रहा है कि जो माइनर ऑफेंसेस हैं उनको डीक्रिमिनलाइज किया जाए, यानी कि वो बेसिकली क्राइम नहीं कहलाएंगे, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। तो भैया उसकी सज़ा क्या होगी? सज़ा ये होगी कि मॉनेटरी पेनल्टीज लगा दी जाएंगी, यानी जो पहले सज़ा हो रही थी, जेल भेजा जा रहा था, उसको क्रिमिनल घोषित कर दिया जा रहा था, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, उसके ऊपर फाइन चार्ज कर दिया जाएगा उस अपराध के मामले में। तो यहाँ पर बेसिकली कितने एक्ट लेकर आए गए हैं, यहाँ पे आप देखोगे ऐसे पहले बॉयलर एक्ट है, आधार एक्ट है, लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट है, drugs cosmetics act, public debt act, pharmacy, cinematography, copyright, patents, environment protection, motor vehicle, trademark, railways act, information technology, prevention of money laundering, food safety, legal metrological, factoring regulation, ये सारे के सारे एक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। अब इन एक्ट्स के अंदर में जो अपराध है ना वो छोटे छोटे अपराध आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन उसके लिए बड़ा यहाँ पर खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो इन एक्ट्स के अंदर में जितने भी छोटे छोटे ऑफेंसेस हैं उनको डीक्रिमिनलाइज करने के बारे में इस बिल ने बात की है कि भैया इनको डीक्रिमिनलाइज कर दिया जाए, इनको यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर कोई क्राइम घोषित ना किया जाए, ठीक है ना। बस अगर कोई अपराध होता है तो उसको हाई पेनल्टी चार्ज कर लेंगे, उसके ऊपर काम खत्म, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर ये बोला है कि आने वाले समय में इंडिया के अंदर में बिजनेस ग्रो करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि जैसे पेटेंट एक्ट, कॉपीराइट एक्ट, इसमें क्या होता है ना, अगर कोई अपराध हो गया, कोई यहाँ पर ऑफेंस हो गया, तो इसमें यहाँ पर क्या होगा, उसको बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ता है। इस वजह से इंडिया में बिजनेस इतने बढ़ भी नहीं रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर अब क्या है, इसमें ऑफेंस इतना बड़ा नहीं होगा, एक पेनल्टी देनी होगी, तो इसके चक्कर में जो बिजनेस करना है वो काफ़ी आसान हो जाएगा। ये काफ़ी सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस थे जो कि बिजनेस के ऊपर लागू हो रहे थे, तो काफ़ी कुछ झेलना पड़ रहा था बिजनेसेस को, तो वो लोग सोच रहे थे सच्चा बिजनेस करें ना तो ही सही है। तो अब क्या होगा, इतना कुछ झेलना पड़ेगा नहीं, एक पेनल्टी यहाँ पर चार्ज करनी है, अगर यहाँ पर अपराध होता है तो वो बेसिकली क्राइम कहलाएगा भी नहीं, इनको डीक्रिमिनलाइज करने के बारे में चर्चा की जा रही है। लेकिन यहाँ पे बोला जा रहा है कि इससे यहाँ पर डेफिनेटली काफ़ी सारा अचीवमेंट होने वाला है और डेफिनेटली यहाँ पर जो बिजनेस करना है वो काफ़ी ज़्यादा आसान भी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इस आर्टिकल में बोला गया कि आप डीक्रिमिनलाइज कर रहे हो, लेकिन डीक्रिमिनलाइज करने से कोई फ़ायदा नहीं है। डीक्रिमिनलाइज करना होता है कि भैया आपने अपराध मतलब उसको पूरी तरह से जो बेसिकली वो पहले क्रिमिनल घोषित करता था वो मामला ख़त्म कर दिया, अब वो बेसिकली क्रिमिनल घोषित नहीं करेगा किसी को भी। लेकिन आप पेनल्टी चार्ज करो तो पेनल्टी चार्ज करने का क्या मतलब है, आप पेनल्टी भी चार्ज मत करो। पेनल्टी चार्ज करने का मतलब ही तो यहाँ पर आप कह सकते हो उसको अपराध में फंसा दिया, तो पेनल्टी भी चार्ज मत करो अगर डिक्रिमिनलाइज कर रहे हो तो। तो वही बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर एडिटोरियल के अंदर मेंशन की गई, ठीक है। तो इस बिल का स्कोप क्या है अभी हमने समझा, जितने एक्ट थे वो सारे एक्ट मैंने आपको बताए, कैसे हमारे ये बिजनेस को हेल्प कर सकता है वो मैंने आपको समझाया, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पर इस बिल के अंदर मेंशन की जा रही है। तो ये जो बिल है कितने ऑफेंसेस को, कितने अपराध को डिक्रिमिनलाइज करेगा, एक सौ तिरासी वन एटी थ्री ऑफेंस को यहाँ पर जो कि बयालीस अलग अलग एक्ट के माध्यम से अपराध कहलाते थे वो अब यहाँ पर बेसिकली डिक्रिमिनलाइज हो जाएंगे, वो क्राइम नहीं कहलाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पर ये क्लियर हो चुका होगा।
इससे फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा होगा कि छोटे छोटे जो ऑफेंसेस है ना, इसकी चक्कर में हमारे पास बहुत सारे केसेस इकट्ठे हो जा रहे हैं। हमारे पास में ऑलरेडी चार पॉइंट तीन करोड़ के आसपास पेंडिंग केसेस पड़े हुए हैं, और फिर उसके बाद में ये छोटे छोटे जो माइनर केसेस हैं इनकी चक्कर में, ये छोटे छोटे केसेस की चक्कर में जो हमारे पास में केसेस का पूरा का पूरा पेंडिंग जो चिट्टा है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस चक्कर में यहाँ पे क्या है कि भाई इसके ऊपर कंट्रोल लगेगा, छोटे छोटे केसेस कोर्ट में तो नहीं पहुँचेंगे, है ना, इससे जो पुराने वाले केसेस हैं वो हम जल्दी जल्दी निपटा पाएंगे। तो ये माइनर केसेस की चक्कर में जो ये पेंडेंसी रेट बढ़ रहा है वो भी यहाँ पे कंट्रोल हो पाएगा। वो चीज़ यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताई जा रही है, इस एडिटोरियल में बताई जा रही है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा पर्टिकुलर इशू था। बाकी बिजनेस सेक्शन और ये पूरा का पूरा न्यूज़पेपर एनालिसिस हम लोगों ने यहाँ पर कर दिया है समाप्त, ठीक है। तो डिस्कशन थोड़ा सा लेंदी था लेकिन बट इंपॉर्टेंट था, सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करने में थोड़ा टाइम तो लगता है, लेकिन कोई बात नहीं, आपको क्वालिटी चाहिए वो चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाती है। अब बात करते हैं प्रीलिम्स के क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह था कि I N S Astradharini basically क्या है, तो इसका सही उत्तर है I N S Astradharini एक टॉर्पीडो लॉन्च रिकवरी वेसल है, ठीक है। नाउ इसके साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।